सो हेलो, मेरा नाम है अभिषेक और स्वागत करता हूं आप सभी का हमारे प्यारे से चैनल पे जिसका नाम है JR Tutorials. तो जैसा कि आपको पता है कि इस चैनल के ऊपर हम लोग ने एक फ्रेश बैच शुरू कर दिया है हमारे इलेवंथ और ट्वेल्थ स्टैंडर्ड के बच्चों के लिए, ठीक है, जिसमें मैं आप लोग को इलेवंथ और ट्वेल्थ स्टैंडर्ड को बायोलॉजी पढ़ा रहा हूँ। ट्वेल्थ स्टैंडर्ड की बात करें तो हम लोग ने सेवन लेसन कंप्लीट कर रखे हैं हमारे सिलेबस के। तो अगर आप लोग ने नहीं पढ़ा है, कोई भी लेक्चर कोई भी लेसन मिस कर दिया होगा तो जरूर से जाके उन सारे वीडियोस को देख लेना, सही है। सारे के सारे वीडियोस हमारे चैनल में पड़े हुए हैं, आप सर्च कर सकते हो या फिर अगर आप प्लेलिस्ट में जाके सर्च करोगे वहां पर भी आपको पूरा ग्रुप बना हुआ मिलेगा, सही है। तो वहां पे भी आप सारी चीजें देख सकते हो। आज इस लेक्चर से बच्चों हम एक नया चैप्टर शुरू करने जा रहे हैं जिसका नाम क्या है, Respiration & Circulation, ठीक है। बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर और बहुत मजेदार चैप्टर है। बेसिकली हम इंसानों की बात करेंगे पूरे चैप्टर में कि हमारे अंदर Respiration कैसे हो रहा है। चार प्रकार के Respiration होते हैं, बताऊंगा मैं आप लोगों को लेक्चर के टाइम पे कि ये सारे के सारे Respiration हो कैसे रहे हैं, कैसे एक एयर में पड़ी हुई ऑक्सीजन हमारे सेल्स तक पहुंच रही है, ठीक है। वो पूरा रूट ही Respiration कहलाता है। उसके बाद उन Respiration में एक बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट होता है बच्चों ब्लड का, ठीक है, क्योंकि अगर ब्लड ना होती तो हमारा ऑक्सीजन सेल्स तक नहीं पहुंच पाता, हमारे जो फूड मॉलिक्यूल है वो सेल्स तक नहीं पहुंच पाते। तो ब्लड का भी बहुत इंपॉर्टेंट रोल है। That's why हमारे लेसन का सेकंड पार्ट है that is circulation, सही है। तो हम इस लेसन में Respiration और Circulation को मोटा मोटा डिस्कस करने वाले हैं, समझ में आई बात, ठीक है। लेक्चर स्टार्ट करने से पहले आपको एक चीज बता दूं कि अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे JR Tutorials के एप्लीकेशन को डाउनलोड नहीं किया है तो इसे जरूर से डाउनलोड कर लेना। बहुत सारे क्वेश्चन पेपर नोट्स आप लोग को मिलने मिलेंगे इस एप्लीकेशन के ऊपर, ठीक है। तो इसे जरूर डाउनलोड कर लेना, प्ले स्टोर के ऊपर जाना, वहां पे आप लोग सर्च करना JR Tutorials, वहां पे डाउनलोड करके इसको लॉग इन करके रख लेना, समझ में आई बात, ठीक है। अगर आप लोगों को कोई डाउट होता है, मेरे से कोई डाउट होता है, मुझे कोई फीडबैक देना चाहते हो तो ये मेरा इंस्टाग्राम आईडी है, आप यहाँ पे आके मुझसे बातें कर सकते हो। चलेगा तो स्टार्ट करते हैं। देखो आज पहला लेक्चर है तो ज्यादा हम लोग डीप में नहीं जाएंगे, थोड़ा थोड़ा हम लोग ऊपर से समझेंगे चीजों को। सबसे पहली बात हम लोग समझेंगे कि एक्चुअल में Respiration होता क्या है, ठीक है। Respiration की डेफिनेशन क्या है। अगर आपको बुक में, अगर आपको एग्जाम में दो मार्क्स के लिए पूछ दिया कि define definition, define sorry respiration, तो आप क्या लिखोगे? तो देखो आपके बुक में एक डेफिनेशन दी हुई है कि respiration is a biochemical process, ठीक है। Respiration क्या है? Respiration is the biochemical process in which the organic compound, ठीक है, in which the organic compound is oxidized step by step to form a chemical energy in the form of ATP. अब मैंने क्या बोल दिया आप लोगों को नहीं समझा होगा, मैं आप लोगों को लिख के देता हूं थोड़ा सा। देखो क्या लिखा होगा, Respiration क्या है? Respiration is a photochemical reaction, ठीक है। Respiration क्या है? Respiration एक ऐसा फोटोकेमिकल रिएक्शन है जहां पे क्या होता है, कुछ ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल्स का, ठीक है, कुछ ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल्स कह लो या फिर ऑर्गेनिक कंपाउंड कह लो। कौन कौन से कंपाउंड आ सकते हैं इसमें? इसमें आपका ग्लूकोज आ जाएगा, इसमें आपके प्रोटीन्स आ जाएंगे, अमाइनो एसिड्स आ जाएंगे, वो सारे के सारे ऑर्गेनिक कंपाउंड, सही है। तो इनमें आपके इस ऑर्गेनिक कंपाउंड का बच्चों कंप्लीट ऑक्सीडेशन होता है, ठीक है। यहां पे क्या होता है, इनका कंप्लीट ऑक्सीडेशन होता है with the help of oxygen. अब आप लोगों ने केमिस्ट्री में पढ़ा होगा कि जब भी ऑक्सीडेशन करना होगा तो मतलब क्या है, ऑक्सीजन को ऐड करना है हमें, सही है। तो यहां पे भी with the help of oxygen हम इस ऑर्गेनिक कंपाउंड का कंप्लीट ऑक्सीडेशन करेंगे, ठीक है। और इस रिएक्शन से हमको क्या मिलने वाला है, इस रिएक्शन से हमको मिलेगा बच्चों एटीपी, ठीक है। एंड what is ATP, हम लोग 10th standard से पढ़ते आ रहे हैं। ATP is the chemical energy जो हमारे बॉडी में प्रेजेंट होती है, ठीक है। हमें अभी काम करने के लिए कोई एनर्जी चाहिए, तो हमारे बॉडी के अंदर एनर्जी किस फॉर्म में है, क्या वो इलेक्ट्रिकल एनर्जी के फॉर्म में है, क्या वो किसी थर्मल एनर्जी के फॉर्म में? नहीं, हमारे बॉडी में जो एनर्जी है बच्चों वो केमिकल एनर्जी के फॉर्म में है, सही है। So ATP is a chemical energy, समझ रहे हो, समझ रहे हो, ठीक है। तो ये जनरल सी डेफिनेशन है आपकी बुक के अकॉर्डिंग, समझ रहे हो कि क्या लिखा हुआ है, a photochemical reaction in which there is a complete oxidation, या फिर हम लोग बोल सकते हैं step by step oxidation of the organic compound to form a chemical energy, या फिर हम लोग कह सकते हैं to form a chemical compound which is in the form of ATP. But actual में बच्चों ये जो डेफिनेशन है ना, ये एक टाइप के Respiration की है, ठीक है। अगर मेरा मानो तो ये जो Respiration का डेफिनेशन दिया हुआ है एक्चुअल में, ये पूरे Respiration की डेफिनेशन नहीं है, ये सिर्फ और सिर्फ सेलुलर Respiration की डेफिनेशन है। सेलुलर Respiration आप लोगों ने 11th standard में पढ़ा हुआ है, सही है, बहुत डीप में आप लोगों ने पढ़ा हुआ था सेलुलर Respiration क्या था। सबसे पहला स्टेप था ग्लाइकोलिसिस। ग्लाइकोलिसिस में हम लोग क्या करते थे, ग्लूकोज मॉलिक्यूल को तोड़ते थे पायरुवेट में या फिर पायरुविक एसिड में, फिर वो एंटर होता था क्रेब्स साइकिल में, सही है। फिर वहां से NADH2, FADH2 बनते थे और फिर NADH2, FADH2 जाते थे इलेक्ट्रॉन ट्रांसफर चेन रिएक्शन में, और फिर वहां से हमको बहुत अमाउंट ऑफ एटीपी मिलता था, सही है। इस पूरे चीज को हम लोग क्या कहते थे, सेलुलर Respiration, समझ रहे हो। तो ये जो डेफिनेशन लिखी हुई है आपकी बुक में, ये Respiration की डेफिनेशन नहीं हो सकती, ये किसकी डेफिनेशन है, एक्चुअल में सेलुलर Respiration की डेफिनेशन है, सही है। तो Respiration का मतलब क्या होगा, देखो Respiration का नॉर्मल सा मतलब यही होता है कि एक्सचेंज ऑफ गैसेस, ठीक है। Respiration का सिंपल सा मतलब क्या होता है बच्चों, एक्सचेंज ऑफ गैसेस, मतलब जहां पे भी Respiration हो रही होगी, ठीक है, जहां पे भी Respiration हो रही होगी वहां पे गैसेस एक्सचेंज हो रहे होंगे, ठीक है। तो अगर आपसे Respiration पूछा जाए तो एक्सचेंज ऑफ गैसेस आप लिख सकते हैं, समझ रहे हो, समझ रहे हो, ठीक है। बट आपको ये डेफिनेशन भी समझनी है, ये डेफिनेशन भी लिखनी है, सही है, क्योंकि आपके बुक में दिया हुआ है तो आपको ये डेफिनेशन फॉलो करनी है। आप लोग को पता है ना कि हमारी जो बुक है, आपकी जो बुक है, वही हमारे लिए गीता है, वही हमारे लिए बाइबल है, कुरान है, वही सब हमारे लिए, क्योंकि उसमें जो लिखा हुआ है वो परम सत्य है, सही है। तो आपको एग्जाम में वही लिखना है, बट अभी से आप लोग समझ के रख लो, क्योंकि आप में से आगे, आप में से बहुत सारे बच्चे आगे चल के बहुत सारे एग्जाम्स देने वाले होंगे, कोई बच्चा नीट देगा, कोई बच्चा एम्स की प्रिपरेशन करेगा, तो उन लोग के लिए इंफॉर्मेशन जरूरी है, सही है। तो हम लोग ने क्या समझा कि Respiration का सिंपल सा मीनिंग है, मोटा मोटा ये मीनिंग है कि भैया यहां जहां पे भी Respiration होगी वहां पे एक्सचेंज ऑफ गैसेस होंगे, ठीक है। अब गैसेस एक्सचेंज कौन कौन से गैसेस होंगे, सबसे पहली गैस है बच्चों ऑक्सीजन, ठीक है। हमेशा ऑक्सीजन का इंटेक किया जाएगा हमेशा ऑक्सीजन का इंटेक किया जाएगा, ऑक्सीजन को अंदर लिया जाएगा और बाहर छोड़ा जाएगा बच्चों, एक्सहेल किया जाएगा किसको, CO2 को, समझ रहे हो, एक्सहेल किया जाएगा किसको, CO2 को, समझ रहे हो। तो हमेशा आपकी बॉडी में जो ऑक्सीजन है वो एब्जॉर्ब होगी और CO2 release होगा, ऑक्सीजन एब्जॉर्ब होगी, CO2 release होगा, यही होने वाला है हर जगह पे, ठीक है, हर जगह पे यही चीज होने वाली है। इसी चीज को हम लोग क्या कहेंगे, Respiration. अब Respiration कई प्रकार के हैं, आगे चल के हम लोग बताऊंगा। आगे चल के Respiration एक्चुअल में चार टाइप्स के होते हैं, ठीक है, आगे चल के हम लोग डिस्कस करेंगे। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, नेक्स्ट क्वेश्चन ये बनता है कि why the respiration is important. क्या Respiration नहीं होगी तो हमारे बॉडी में कोई काम नहीं चलेगा क्या? नहीं चलेगा। देखो मैं आप लोगों को बताता हूं, हम लोग ने पढ़ा है बचपन से डाइजेस्टिव सिस्टम। मान लो this is your stomach, this is your stomach, ठीक है। आप लोग ने खाना खाया और खाना खाने के बाद यहाँ पे आपका मान लो this is the food molecule, ये आपका फूड मॉलिक्यूल है, ठीक है। अब स्टमक क्या करेगा, बहुत सारे डाइजेस्टिव एंजाइम इसके ऊपर डालेगा, बाइल डालेगा, H, अपना HCl डालेगा, बहुत सारी चीजें डालेगा, जिसके वजह से ये इस ऑर्गेनिक कंपाउंड को छोटे छोटे पार्ट्स में, छोटे छोटे न्यूट्रिएंट्स में तोड़ देगा, सही है। और वो सारे के सारे न्यूट्रिएंट्स एब्जॉर्ब कर लिए जाएंगे इस स्टमक की वॉल द्वारा, सही है। इस पूरे प्रोसेस को हम लोग डाइजेस्टिव सिस्टम कहते हैं। फिर यहां पे आएगी आपकी प्यारी सी ब्लड वेसल, दिख रहा है, ये आई आपकी प्यारी सी ब्लड वेसल। अब जो भी आपका फूड मॉलिक्यूल होगा इस स्टमक के अंदर, ये सारा का सारा फूड मॉलिक्यूल किसके अंदर चला जाएगा, इस ब्लड वेसल्स के अंदर चला जाएगा, ठीक है। ब्लड का काम क्या है, देखो ब्लड का काम ही है सर्कुलेट करना, इसलिए उन्हें सर्कुलेटरी सिस्टम कहते हैं। हमारे बॉडी के हर सेल्स तक ब्लड पहुंचे हुए, सही है। तो यहां से ब्लड ने क्या कलेक्ट कर लिया, यहां से ब्लड ने हमारा फूड कलेक्ट कर लिया, ठीक है। अब मान लो ये घूम घुमा के हार्ट से जाएगी, फिर वहां से वापस घूम घुमा के किसी एक सेल तक पहुंच गई। मान लो ये है आपका सेल। अब इस सेल को चाहिए ये ये ग्लूकोज, ठीक है। ये जो ग्लूकोज एब्जॉर्ब किया गया था इन ब्लड वेसल्स द्वारा, ये ब्लड वेसल्स कहां पहुंचेंगी, इस सेल सेल के पास पहुंचेंगी, ठीक है। तो यहां पे यहां पे इनके पास जो भी जो भी फूड मॉलिक्यूल था उसे ट्रांसफर कर दिया जाएगा किसके अंदर, सेल के अंदर, ठीक है। तो सेल तो खुश हो गया, भैया सेल को क्या मिल गया, ग्लूकोज मिल गया, सही है। अब सेल का आधा काम हो गया बच्चों, सेल के पास मिल गया है ग्लूकोज। लेकिन मैंने आपको बताया था कि इस ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल को हमें ऑक्सीडाइज करना है, ठीक है। इस ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल को हमें स्टेप बाय स्टेप ऑक्सीडाइज करना है, तभी आगे चल के हमें क्या मिलेगी, एटीपी मिलेगी। अब ऑक्सीडेशन करने के लिए क्या जरूरी है, ऑक्सीजन जरूरी है ना, तो इसे ऑक्सीजन भी तो देना होगा। ऑक्सीजन कहां से आएगा, ऑक्सीजन आएगा आपके रेस्पिरेटरी सिस्टम से, ठीक है। ऑक्सीजन कहां से आएगा, आपके रेस्पिरेटरी सिस्टम से। तो मान लो यहां कहीं आपके बॉडी में लंग्स प्रेजेंट है, these are the lungs, ठीक है। इसको डिटेल में हम लोग डिस्कस करेंगे, स्ट्रक्चर को टेंशन मत लो। बट आपके लंग्स में यहाँ पे छोटे छोटे बैग लाइक स्ट्रक्चर प्रेजेंट होते हैं, यहाँ पे ऐसे छोटे छोटे बैग जैसे स्ट्रक्चर प्रेजेंट होते हैं। These structure are called as alveoli, ठीक है। तो ये छोटे छोटे स्ट्रक्चर है जिनका फंक्शन क्या है बच्चों, ऑक्सीजन को स्टोर करके रखना, ठीक है। क्या करना, ऑक्सीजन को स्टोर करके रखना। जब यही आपकी ब्लड वेसल आपके लंग्स के पास जाएगी, ठीक है, तो आपके लंग्स क्या करेंगे, ये एल्वियोलाई करके क्या करेंगी, इसके अंदर से जो भी ऑक्सीजन प्रेजेंट होगा वो सब कुछ कहां चला जाएगा, इस ब्लड के अंदर चला जाएगा, समझ रहे हो, ठीक है। और इस ब्लड के अंदर जो भी CO2 present होगा वो सब कहां चला जाएगा, वापस इस एल्वियोलाई के पास चला जाएगा, समझ रहे हो। तो यहां पे भी एक्सचेंज ऑफ गैसेस हो रहा है, समझ में आ रही बात? ठीक है, ऐसे कई एक्सचेंज ऑफ गैसेस होने वाले हम लोग देखेंगे, सही है। अब ये ऑक्सीजन आ गया किसके पास, घूम घुमा के इस सेल के पास वापस आ गया, सही है। तो इसको क्या मिल गई, यहाँ पे ऑक्सीजन भी मिल गई, सिंपल सी बात है, ठीक है। इसको ग्लूकोज मिल गया, इसको ऑक्सीजन मिल गया। अब ये सेल आपका बहुत खुश हो गया, समझ रहे हो, इसको दोनों चीजें मिल गई हैं। अब क्या होगा, देखो यहाँ पे एक नॉर्मल सी रिएक्शन चलती है, यहाँ पे मैं लिख के दे दूं, देखो ये है आपका C six H twelve O six, ये है आपका ग्लूकोज, समझ रहे हो, ठीक है। जब ये ग्लूकोज ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट करेगा, मतलब ऑक्सीडाइज होगा, ये क्या फॉर्म कर देगा बच्चों, सबसे पहली बात CO2 बनाएगा, फिर कुछ वाटर मॉलिक्यूल भी बनते हैं, और लास्ट अपना एटीपी। कितने एटीपी बनते हैं बच्चों, thirty, thirty six molecule of ATP, thirty six नहीं थर्टी एट मॉलिक्यूल ऑफ एटीपी। कितने बनते हैं टोटल, 38 मॉलिक्यूल ऑफ एटीपी यहाँ पे फॉर्म होते हैं। क्लियर है, समझ में आ गई बात, ठीक है। तो यहां से हमको समझ में आ रहा है कि अगर बच्चों Respiration नहीं होगी, ठीक है, अगर Respiration नहीं होगी तो क्या हमें ऑक्सीजन मिलेगा? अगर हमें ऑक्सीजन नहीं मिलेगा तो क्या आपके ब्लड वेसल्स में ऑक्सीजन जाएंगे? आपके ब्लड वेसल्स में अगर ऑक्सीजन नहीं जाएंगे तो आपकी ब्लड वेसल्स सेल को कुछ नहीं दे पाएगी, सिंपल सी बात है। और अगर सेल को ऑक्सीजन नहीं मिला तो वो ये Respiration, ये वाला प्रोसेस नहीं कर पाएगा, समझ में आ रही बात, ठीक है। अगर आपके बॉडी में एटीपी नहीं बना, ठीक है, तो बेसिकली आप कोई भी काम नहीं कर पाओगे। आपको जितना भी काम करते हो ना, उन सबके लिए एटीपी लगती है, समझ रहे हो, उन सबके लिए एटीपी का, एटीपी की जरूरत होती ही होती है, समझ रहे हो। आप चाहे लेट ये फोन देख रहे हो, सही, अगर आप किसी से बात कर रहे हो, कोई चीज देख रहे हो, कोई चीज समझ रहे हो, आपके ब्रेन को पता है आपके बॉडी में सबसे ज्यादा एनर्जी आपके ब्रेन को लगती है। ऑलमोस्ट ट्वेंटी परसेंट कंजम्पशन आपका ब्रेन ही करता है सारे एनर्जी का, समझ रहे हो। तो कोई भी चीज आप सोच रहे हो, कुछ भी कर रहे हो, उन सारी चीजों में एटीपी लग रही है। अगर आप दिन भर कुछ भी नहीं कर रहे, ठीक है, मान लो अगर आप दिन में कुछ भी नहीं कर रहे, सिर्फ सोए हुए एक जगह पे, तो भी आपकी मॉलिक्यूल ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट 1500 कैलोरीज एनर्जी बर्न करता है आपका बॉडी, समझ रहे हो, 1500 कैलोरीज एनर्जी, ऐसा डाटा हमें बताते हैं, समझ रहे हो। तो एनर्जी की जरूरत हमारे बॉडी में कंटिन्यूअस है। तो अगर आपके बॉडी में एनर्जी नहीं बनेगा तो बेसिकली किसी भी पर्सन की डेथ हो सकती है अगर उसको एनर्जी नहीं मिलेगा, समझ रहे हो। और ये एनर्जी के बनाने के लिए आपका ऑक्सीजन रहना बहुत ज्यादा जरूरी है, दैट्स वाई आपका Respiration बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। क्लियर है, समझ में आ गया कि वाई Respiration इज इंपॉर्टेंट। चलो आ जाओ नेक्स्ट स्टेप पे चलते हैं। अब दो चीजें हमें पढ़नी है। देखो बेसिकली इस लेसन में हम लोग को प्लांट्स के यानी ह्यूमंस के, सॉरी ह्यूमंस के Respiration पे फोकस करना है, हमारे Respiration पे फोकस करना है कि हमारे अंदर किस टाइप का Respiration होता है। लेकिन आप लोगों को थोड़ा सा एक टॉपिक दिया हुआ है, that is respiration in plants. आखिरकार प्लांट्स कैसे Respiration करते हैं, ठीक है। तो मान लो प्लांट के अंदर भी Respiration हम लोग को पता होना चाहिए, क्योंकि प्लांट्स भी एक्सचेंज ऑफ गैसेस करते हैं भाई, समझ रहे हो, ठीक है। अब देखो मान लो दिस इज द ट्री, इस ट्री का यहाँ पे एक मैं लीफ बना रहा हूँ, थोड़ा बड़ा लीफ बनाऊंगा, ट्री से बड़ा तो लीफ ही है, ठीक है, क्योंकि इसमें मुझे काफी सारी चीजें बतानी है। तो मान लो ये आपका लीफ है किसी भी ट्री का, और इस ट्री में लीफ में जो भी सेल्स हैं, यहाँ पे मान लो एक बड़ा सा सेल प्रेजेंट है, ठीक है। अब मैंने इतना बड़ा क्यों दिखाया है, इतना बड़ा सेल नहीं होता बच्चों लीफ में, लीफ में बहुत सारे सेल्स होते हैं, बिलियंस ऑफ मिलियन सेल्स होते हैं एक लीफ के अंदर, बट मैंने थोड़ा बड़ा सेल दिखाया हुआ है ताकि इसके अंदर मुझे बहुत सारी चीजें दिखाने मिल जाए। ये जो सेल है जो लीफ के अंदर प्रेजेंट होता है, इसे हम लोग मीजोफिल सेल कहते हैं।
mesophyll cell, ठीक है। लीफ के अंदर जो सेल प्रेजेंट है उसे हम लोग क्या बोल रहे हैं, मीसोफिल सेल। अब हम लोग को पता है बच्चों लीफ के अंदर क्या प्रेजेंट होते हैं। लीफ के अंदर एक आपका प्रेजेंट है क्लोरोप्लास्ट, सही है, एक स्ट्रक्चर प्रेजेंट होता है जिसे हम लोग क्या बोलते हैं, क्लोरोप्लास्ट। अब क्लोरोप्लास्ट का फंक्शन क्या है बच्चों? क्लोरोप्लास्ट का फंक्शन है आपका सनलाइट को लेके फोटोसिंथेसिस करना, ठीक है। तो थोड़ा इसको भी बड़ा बना देते हैं, मान लो दिस इज द क्लोरोप्लास्ट. तो क्लोरोप्लास्ट का फंक्शन क्या है? क्लोरोप्लास्ट का फंक्शन है बच्चों सनलाइट से क्या बनाना, फोटोसिंथेसिस करना और उससे आगे चल के ग्लूकोज का फॉर्मेशन करना। तो मतलब आपके क्लोरोप्लास्ट के अंदर क्या हो रही है, ग्लूकोज का फॉर्मेशन हो रही है। मान लो मार्क कर देते हैं इसको, दिस इज द क्लोरोप्लास्ट, ठीक है। तो क्लोरोप्लास्ट के अंदर होता क्या है, ध्यान से पढ़ेंगे। क्लोरोप्लास्ट के अंदर नॉर्मली CO2, ठीक है, CO2 वाटर इन्वॉल्व होंगे। कौन इन्वॉल्व होंगे आपका, CO2 वाटर इन्वॉल्व होंगे, और वो यहां से क्या बना देंगे बच्चों, ग्लूकोज, समझ रहे हो, वो यहां से क्या बना देंगे, ग्लूकोज। और यहां से बहुत सारा अमाउंट ऑफ ऑक्सीजन निकलता है, ठीक है, बहुत सारा अमाउंट ऑफ क्या निकलेगा, ऑक्सीजन निकलेगा, सही है। ये आपके फंक्शन है क्लोरोप्लास्ट का। क्लोरोप्लास्ट के अंदर क्या हो रहा है, क्लोरोप्लास्ट के अंदर CO2 प्लस H2O आगे चल के रिएक्ट करके क्या बना रहे हैं, glucose and oxygen with the help of sunlight. ये जरूरी है भैया, with the help of sunlight, क्योंकि अगर सनलाइट नहीं होगा तो ये रिएक्शन नहीं चलेगी, समझ रहे हो। तो ये क्लोरोप्लास्ट के अंदर हो रहा है। सिमिलरली यहाँ पे एक माइटोकॉन्ड्रिया पड़ा होगा, मान लो दिस इज द माइटोकॉन्ड्रिया, यहाँ पे एक स्ट्रक्चर पड़ा है जिसे हम लोग क्या बोल रहे हैं, दिस इज द माइटोकॉन्ड्रिया, सही है। अब इस माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर क्या हो रहा है, माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर कुछ नहीं, देखो बच्चों, जो ग्लूकोज इसके अंदर बना, ध्यान से सुनेंगे, जो ग्लूकोज इसके अंदर बना वो ग्लूकोज आएगा इस माइटोकॉन्ड्रिया में। यहाँ पे जो मैंने अभी आप लोगों को रिएक्शन दिखाई थी, ग्लूकोज प्लस ऑक्सीजन, ठीक है, ग्लूकोज प्लस ऑक्सीजन यहां से क्या बन जाएगा, that is CO2 plus water, water plus ATP. अब मैं ये जितने भी रिएक्शन लिख रहा हूं मैं किसी को बैलेंस नहीं कर रहा हूं, ठीक है। ऐसा आप आप, आप लोग कमेंट मत करना कि सर यहाँ पे सिक्स CO2 है, यहाँ पे सिक्स H2O है, यहाँ पे सिक्स मॉलिक्यूल ऑफ CO2 है, वो थोड़ा आप लोग देख लेना, मैं आप लोग को चीजें बस समझा रहा हूं, सही है। तो देखो मोटा मोटा हुआ क्या कि यहाँ पे क्या बना, ग्लूकोज बना with the help of CO2, मतलब CO2 और वाटर को वापस रिएक्ट किया गया, ठीक है, और यहाँ पे क्या बन गया आपका ग्लूकोज मॉलिक्यूल बन गया। सिमिलर सा और यहाँ पे क्या बन गया, ऑक्सीजन बन गया। सिमिलर सा इसी ग्लूकोज मॉलिक्यूल को यहाँ पे लाया गया है, सही है, और उससे ऑक्सीजन लिया गया है, सही है, ऑक्सीजन लिया गया है, और यहाँ पे क्या बन गया, CO2, H2O और आपका एटीपी बन गया। अब यहाँ पे देखो आपका CO2 बन रहा है, सही है, यहाँ पे CO2 बन रहा है, यहाँ पे ऑक्सीजन बन रहा है। तो भैया कौन सी गैस को प्लांट रिलीज करता है, हम लोग ने सुना है ना कि प्लांट हमेशा जो ऑक्सीजन है उसे रिलीज करता है और CO2 को एक्सेप्ट करता है। ऐसा क्यों? देखो क्योंकि इसके पास जो ऑक्सीजन बनता है ना, ये जो ऑक्सीजन बनता है ये बहुत ही ज्यादा अमाउंट में बनता है, ये जो ऑक्सीजन बनता है ये बहुत ही ज्यादा अमाउंट में बनता है। तो इसमें से कुछ अमाउंट ऑक्सीजन वो रख लेता है, किसके लिए, आपके Respiration कर लिए। ये जो प्रोसेस चल रहा है दिस इज द Respiration, सही है। तो कुछ चीजें, कुछ ऑक्सीजन क्या कर लेता है, वो रख लेता है ऑक्सीजन के लिए, और जो बचा हुआ ऑक्सीजन है उसे क्या कर देता है, वो रिलीज कर देता है with the help of स्टोमेटा। यहाँ पे एक ओपनिंग प्रेजेंट है, प्रेजेंट है बच्चों, कुछ ऐसी, this is known as stomata, ठीक है। तो स्टोमेटा से होगा क्या, ये जो आपका ऑक्सीजन यहाँ पे बना है, जो एक्सेस अमाउंट में ऑक्सीजन है, वो क्या हो जाएगा, यहाँ से बाहर निकल जाएगा, समझ रहे हो, यहाँ से ऑक्सीजन क्या हो गया, बाहर निकल गया, सही है। फिर यहाँ पे देखो CO2 बना था, इस रिएक्शन में बात करो तो यहाँ पे CO2 बना था, बट ये CO2 बहुत ही कम कॉन्सेंट्रेशन में बनता है, मतलब यहाँ पे बहुत ही कम CO2 produce होता है। तो ये क्या करेगा, इस CO2 को वापस यूज कर लेगा, किसके लिए, ग्लूकोज बनाने के लिए। बट यहाँ पे मुझे ज्यादा CO2 चाहिए, मुझे ग्लूकोज बनाने के लिए, ये सिर्फ एक CO2 बना रहा है, एक CO2 या छह CO2 बनाता है, बट सिर्फ बहुत ही कम अमाउंट में CO2 बनाता है यहाँ पे ग्लूकोज बनाने के लिए। तो प्लांट क्या करता है, एक्स्ट्रा CO2 बाहर से लेता है, समझ रहे हो। थोड़ा CO2 तो इसको यहां से मिल गया, लेकिन वो क्या कर रहा है, उसको और CO2 चाहिए, और CO2 चाहिए, तो वो क्या करेगा, एक्स्ट्रा CO2 क्या करेगा, बाहर से मंगवाएगा, सही है। तो यहां से क्या होगा, आपका जो CO2 है वो भी यहां से सेल के अंदर जाता है। समझ में आ रही बात, समझ में आ रही बात, ठीक है। तो यहां पे भी एक्सचेंज ऑफ गैसेस हुआ प्लांट में, किसके थ्रू हुआ, देखो हम लोग देख रहे हैं यहाँ पे स्टोमेटा के through. This opening is known as stomatal opening, या फिर इस इस ऑर्गन को हम लोग स्टोमेटा बोलते हैं और इस ओपनिंग को स्टोमेटल ओपनिंग बोल रहे हैं, ठीक है। तो स्टोमेटा लिख देता हूं, स्टोमेटा लिख देता हूं, चलो समझ में आई बात, ठीक है। ये समझ में आ गया कि प्लांट्स के अंदर कैसे कैसे प्रोसेस चल रहे हैं। अच्छा, प्लांट्स की बार्क में अगर आप प्लांट देखोगे तो प्लांट की जो बार्क होती है, बार्क समझते हो, जो उसका शूट होता है, ठीक है, तो उसके शूट में भी छोटे छोटे बहुत सारे ऐसे वुडी प्लांट्स होते हैं जिसके शूट में ऐसे छोटे छोटे होल्स प्रेजेंट होते हैं, जिसे हम लोग लेंटिकल्स बोलते हैं, ठीक है। तो लेंटिकल्स से भी आपका Respiration होता है, ठीक है। लेंटिकल से भी क्या होता है, ऑक्सीजन आपका बाहर निकलता है और CO2 आपके बॉडी के अंदर जाता है, आपके तो नहीं प्लांट के बॉडी के अंदर जाता है, समझ रहे हो। तो जिसे हम लोग लेंटिकुलर ट्रांसपीरेशन भी कहते हैं, समझ में आ रही बात, ठीक है। तो ऐसी बहुत सारी चीजें प्लांट के अंदर होती है। लेंटिकल्स भी लिख लो कहीं पे या बना के दिखा दूं, चलेगा ना। क्या होता है देखो, कोई वुडी प्लांट है, जैसे वुडी प्लांट इमेजिन करो, बनाना का ट्री है, ठीक है। तो बनाना की ट्री में जो शूट वाला पोर्शन है, ठीक है, उसका जो ट्रंक वाला पोर्शन है, जो ट्री का ट्रंक है, उसमें छोटे छोटे छेद प्रेजेंट होंगे, छोटे छोटे होल्स प्रेजेंट होंगे, जिसे हम लोग क्या बोलते हैं, लेंटिकल्स, सही है। अब उन लेंटिकल से भी आपका Respiration होता है, उन छोटे छोटे छेद से भी आपका Respiration होता है। तो प्लांट में हम लोग को दो तरीके मिल गए Respiration के, एक आपका क्या है that is stomata से, और एक आपका क्या है that is lenticle से। समझ में आई कहानी प्लांट्स की, ठीक है। I hope आप लोगों को समझ में आया होगा। नेक्स्ट आ जाओ चलते हैं बच्चों, transpiration sorry respiration in animals, ठीक है। एनिमल्स की ऑलरेडी हम लोग ने बात शुरू कर रखी है। एनिमल्स में बात करें, ठीक है, एनिमल्स में बात करें तो ऑलरेडी हम लोग ने बात शुरू कर रखी है। हमारे अंदर क्या होता है देखो, अभी मैंने आप लोगों को समझाया कि सबसे पहले क्या होगा, आपका डाइजेस्टिव सिस्टम से, ठीक है, डाइजेस्टिव सिस्टम से सबसे पहले ग्लूकोज को एब्जॉर्ब किया जाएगा और उसको किसमें बैठा दिया जाएगा, that is अपनी फ्लो करती हुई आपकी ब्लड में, सही है, ब्लड वेसल्स के अंदर ब्लड फ्लो कर रही है तो उसके अंदर आपके ग्लूकोज को डाल दिया जाएगा। फिर साथ ही साथ रेस्पिरेटरी सिस्टम से, ठीक है, रेस्पिरेटरी सिस्टम मैं आप लोगों को पढ़ाऊंगा रेस्पिरेटरी सिस्टम क्या होता है। तो रेस्पिरेटरी सिस्टम से क्या होगा, दैट इज ऑक्सीजन को रख दिया जाएगा, ऑक्सीजन को रख दिया जाएगा ब्लड वेसल्स के अंदर, और ब्लड वेसल क्या होंगी, आगे बढ़ती रहेंगी, समझ में आ रही बात, ठीक है। फिर वो ब्लड वेसल चली जाएंगी किसके पास, आपके सेल्स के पास चली जाएंगी और सेल को ग्लूकोज और ऑक्सीजन दे देंगे, जिससे आगे चल के वो अपना रिएक्शन करेंगे और रिएक्शन करने के बाद एटीपी बना के सारे एनिमल खुश है, ठीक है। लेकिन अगर हम लोग एनिमल्स की बात करें, ठीक है, तो एनिमल्स में Respiration के बड़े सारे तरीके हम लोग को देखने के लिए मिलते हैं। जैसे हमारे बॉडी में क्या है, लंग्स प्रेजेंट होता है, एक स्पेशलाइज्ड ऑर्गन है Respiration के लिए। बट बहुत सारे ऐसे बहुत सारे ऐसे ऑर्गेनिजम्स है बच्चों जिनमें अलग अलग तरीके के ऑर्गन्स हम लोग को देखने के लिए मिलते हैं Respiration के लिए। जैसे बहुत सारे ऐसे बहुत सारे ऐसे ऑर्गन्स हैं, ऑर्गेनिजम्स हैं जो स्किन से Respiration करते हैं, ठीक है, उनके स्किन पे छोटे छोटे पोर्स प्रेजेंट होंगे, उससे वो Respiration करते हैं। फिर आप लोग ने फिशेस देखी होंगी, ठीक है, फिशेस के पास क्या प्रेजेंट होते हैं, गिल्स और गिल स्लिट्स। मैं आप लोगों को दिखाता हूं। मान लो एक शार्क बना रहा हूं मैं, शार्क इमेजिन करो एक शार्क है, ठीक है, शार्क तो नहीं लग रही है, आ जाओ, कुछ ऐसी होती है शार्क, नहीं, इमेजिन करो कि ये शार्क है, ठीक है। तो अगर आप यहाँ पे ऐसे बहुत सारे दांत होते हैं शार्क के, अगर आप शार्क को थोड़ा ध्यान से देखोगे बच्चों तो यहाँ पे कुछ ऐसे ऐसे स्ट्रक्चर प्रेजेंट होते हैं, देखे रहोगे, ठीक है, कुछ इस तरीके के स्ट्रक्चर प्रेजेंट होते हैं। यहाँ पे ऐसी छोटी छोटी ओपनिंग्स प्रेजेंट होती है। ये क्या होते हैं, these are the gill slits. ये क्या होते हैं, गिल स्लिट्स प्रेजेंट होते हैं, समझ में आ रही बात, ठीक है। और इनके बॉडी के अंदर यहाँ पे एक ऑर्गन प्रेजेंट होता है, यहाँ पे एक ऑर्गन प्रेजेंट होता है जिसे हम लोग कहते हैं गिल्स, सही है। तो बहुत बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं कि गिल्स और गिल स्लिट्स सेम है क्या, नहीं, सेम नहीं है। गिल्स अलग होते हैं, गिल स्लिट्स अलग होते हैं, ठीक है। गिल्स का फंक्शन क्या है कि ऑक्सीजन को एब्जॉर्ब करना आपके वाटर के अंदर से। जैसे हम क्या करते हैं, हमारा लंग्स क्या करता है, ऑक्सीजन को स्टोर करके रखता है आपके एयर से। वैसे इनका फंक्शन क्या है, आप देखो ये तो पानी के अंदर रहने वाली है, सही है। तो पानी के अंदर क्या होगा, आपके इन गिल्स के थ्रू, ये गिल्स छोटी छोटी ओपनिंग होती है बच्चों, ये ये गिल्स क्या होते हैं, छोटे छोटे ओपनिंग प्रेजेंट होते हैं। तो क्या होता है, यहां से जो वाटर है, यहां से, अब ये पानी के अंदर है तो यहां से जो वाटर है ये इनके अंदर ऐसे ट्रेवल कर जाता है, समझ रहे हो, ये इनके अंदर क्या हो जाता है, ऐसे घुस जाता है, सही है। अब वाटर जैसे ही घुसा, यहां से छोटी सी पाइप लगी हुई है जो कहां जाएगा वाटर, इस गिल्स के पास चला जाएगा। ये गिल्स क्या करेंगे, इस वाटर के अंदर जितना भी ऑक्सीजन है, ठीक है, जितना भी डिसॉल्व फॉर्म ऑफ ऑक्सीजन है उसे क्या कर लेंगे, एब्जॉर्ब कर लेंगे, और जो बचा हुआ पानी है उसे वापस इसी गिल्स के थ्रू क्या हो जाएगा, वो रिमूव हो जाएगा, समझ रहे हो। तो इन गिल्स का फंक्शन क्या है, गिल्स का फंक्शन है कि भैया आप वाटर को अंदर आने दो, वाटर को अंदर आने दो, जितना भी ऑक्सीजन उसके अंदर से एब्जॉर्ब हो जाएगा गिल्स हमारा एब्जॉर्ब कर लेगा, और जो भी आपका जैसे वाटर एब्जॉर्ब होगा जो बचा हुआ पानी है उसे क्या कर दिया जाएगा, वापस रिलीज कर दिया जाएगा। तो ये होता है आपका गिल्स, गिल स्लिट्स, और ये होता है आपका गिल्स, सही है। ऐसे बहुत सारे एनिमल्स के अंदर आप लोग को बुक लंग देखने के लिए मिलते हैं, ऐसे छोटे छोटे लंग्स। देखो बुक लंग मतलब क्या, लंग्स ही है वो, बट उनका शेप थोड़ा सा बुक की तरह होता है, जैसे बुक नहीं होती ऐसे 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 पन्ने लगे होते हैं, कुछ इस तरीके का शेप होता है उनको, ठीक है। तो शेप की वजह से उनका नाम रख दिया गया बुक लंग्स, सही है। कहाँ देखने के लिए मिलते हैं हम लोग को? मोस्टली जो आ, हम लोग ने पढ़ा है अपना आर्थ्रोपोडा की जो फाइलम है, ठीक है, उस फाइलम में हम लोग को देखने के लिए मिलते हैं बुक लंग्स। जो क्रैब्स होते हैं बड़े बड़े, किंग क्रैब होता है, उसके पास बुक लंग होते हैं, सही है। ऐसे ही बुक गिल्स भी देखने के लिए मिलते हैं बहुत सारे ऑर्गेनिजम्स के पास। समझ में आ रही है बातें, ठीक है। सो I hope आप लोग को ये सारी चीजें समझ में आ रही होंगी कि अलग अलग एनिमल्स के पास अलग अलग ऑर्गन है Respiration करने के। बहुत सारे ऐसे ऑर्गन्स हैं, ऑर्गेनिजम्स हैं सॉरी, जिनके पास कोई ऑर्गन ही नहीं है, ठीक है, जिनके पास कोई ऑर्गन ही नहीं है Respiration करने के लिए, तो वो क्या करते हैं, वो स्किन से Respiration करते हैं। उनके स्किन में छोटे छोटे पोर्स होते हैं, उस पोर्स के थ्रू वो लोग क्या कर रहे हैं, Respiration कर पा रहे हैं। समझ में आ रही बात, ठीक है। तो ऐसे बहुत सारे अलग अलग मोड्स है आपके Respiration के, लेकिन हम जो पढ़ेंगे इस लेसन में वो एनिमल्स की ही बातें करने वाले हैं, ठीक है। एनिमल्स में भी कौन से एनिमल की हम अपनी बातें करेंगे, that is humans की बातें करने वाले हैं, सही है। तो आ जाओ स्टार्ट करते हैं समझना एक्चुअल में Respiration क्या होता है, कितने टाइप से बना हुआ है, सही है, और कौन कौन सी चीजें इन्वॉल्व है आपके Respiration में, सही है। तो Respiration समझ लिया। अभी हम लोग देखेंगे बच्चों कि what is mean by and what are the types of respiration, ठीक है। Respiration का मतलब समझ में आ गया। Respiration का मोटा मोटा ये मतलब बच्चों कि exchange of gases between two places, दो जगहों पे क्या हो रहा है, गैसेस का एक्सचेंज हो रहा है, सही है। और वहां उसी चीज को हम लोग क्या बोलेंगे, Respiration. आपके बुक में जो डेफिनेशन है वो सेलुलर Respiration की है, सही है, मैंने आप लोगों को बताया। चलो समझते हैं टाइप्स ऑफ Respiration की। तो मैं आप लोगों को डायग्राम बना के समझाऊंगा, टेंशन मत लो, ठीक है। देखो मान लो मान लो ये कोई पर्सन है, ये उसकी नाक है, ये उसका मुंह है, ठीक है। मान लो कुछ ऐसा मैंने डायग्राम बनाया है, समझ रहे हो, इमेजिन कर लो, इतना अच्छा डायग्राम नहीं है मेरा, सही है। अब यहां से नाक से वो सांस लेगा, नाक से सांस लेगा, और यहां से वो जो हवा है वो कहाँ चली जाएगी, इसके लंग्स में चली जाएगी। जो हवा है वो कहाँ चली जाएगी, इसके लंग्स में चली जाएगी, सही है। तो सबसे पहले इसने क्या किया, सबसे पहले इसने क्या किया, सांस लिया, ठीक है, ब्रीद किया। सबसे पहले इसने क्या किया, सांस लिया यानी ब्रीद किया। जैसे इसने ब्रीद किया, ऑक्सीजन कहाँ चली गई, इसके लंग्स के अंदर चली गई, सही है। और फिर जैसे ही इसके अंदर CO2 जो भर गया वो क्या हो गया, रिलीज हो गया। CO2 क्या हो गया, रिलीज हो गया। तो हम लोग क्या करते हैं, ऑक्सीजन रिच एयर को इनहेल करते हैं, सही है, और कार्बन डाइऑक्साइड रिच एयर को एक्सहेल करते हैं। जनरली जब मैं छोटा था तो मुझे लगता था कि यार हमारे नाक में ना कोई फिल्टर लगा हुआ है जिससे हम लोग ना सिर्फ ऑक्सीजन को ही इनहेल करते हैं। ऐसा मुझे लगता था कि हम लोग ऑक्सीजन को इनहेल कर रहे हैं, मतलब हम लोग pure form of oxygen inhale कर रहे हैं। तो ऐसा नहीं है, हम लोग पूरी एयर को इनहेल करते हैं, सही है, और उसमें से सिर्फ हम लोग ऑक्सीजन को ही यूज करते हैं, बाकी पूरी की पूरी एयर एज इट इज बाहर आ जाती है। सिमिलरली जब हमारा जो सेल है, हमारा जो लंग्स है, वो क्या करेगा, उसके इस, उस एयर के अंदर कार्बन डाइऑक्साइड रिलीज कर देगा। तो जब हम लोग बाहर सांस ले रहे हैं तो उसके अंदर ऑक्सीजन नहीं है, उसके अंदर क्या भरा हुआ है, कार्बन डाइऑक्साइड भरा हुआ है। समझ में आ रही बात, ठीक है। कार्बन डाइऑक्साइड का लेवल ज्यादा है। तो सबसे पहले आपने क्या किया, सबसे पहले बच्चों आपने ब्रीदिंग की। सबसे पहले आपने क्या की, ब्रीदिंग की। तो this is the first type of respiration. यहां मैं टाइप्स लिख देता हूं सबसे पहले, First is the breathing, समझ रहे हो? First is the breathing, ठीक है। बहुत सारे बच्चों को यही Respiration लगता है। मैं बहुत सारे बच्चों को पूछता हूँ कि Respiration का मतलब क्या है, तो लोग बोलते हैं सर सांस लेना सांस छोड़ना यही Respiration है, ठीक है। ऐसा नहीं है, क्योंकि Respiration का मतलब बहुत सारे टाइप्स होते हैं, ठीक है। ब्रीदिंग, आपने वो जो बोला वो क्या है, ब्रीदिंग है, मतलब आपने सांस अंदर लिया और सांस बाहर छोड़ दिया। It is a one type of respiration known as breathing, समझ में आई बात, ठीक है। तो सबसे पहला Respiration क्या हो गया, ब्रीदिंग। आपने यहां से ऑक्सीजन इनहेल किया, यहां से ऑक्सीजन इनहेल किया तो यहां पे ऑक्सीजन आ गया, सही है। और यहां पे जो कार्बन डाइऑक्साइड पड़ा था इसने आप लोगों ने क्या किया, उसे बाहर डाल दिया, समझ रहे हो, ठीक है। तो इसी तरीके से आपके ब्रीदिंग के दो टाइप्स हो जाते हैं। एक इनहेलेशन, मतलब आपने क्या किया, कोई भी चीज इनहेल किया, तो ब्रीदिंग के दो प्रकार हो जाते हैं, ब्रीदिंग के दो टाइप्स हो जाते हैं। एक है इनहेलेशन, किसका इनहेलेशन हो रहा है बच्चों, ऑक्सीजन का। किसका इनहेलेशन हो रहा है, ऑक्सीजन का। So inhalation of oxygen. And दूसरा स्टेप स्टेप है बच्चों एक्सहेलेशन। इसका एक्सहेलेशन हो रहा है CO2 का, सॉरी CO, हाँ CO2 का, ठीक है। एक्सहेलेशन मतलब क्या चीजें रिलीज करना, समझ रहे हो, इनहेलेशन एक्सहेलेशन, समझ रहे हो, ठीक है। तो आप कोई भी चीज को इनहेल कर रहे हो, क्या इनहेल कर रहे हो आप, ऑक्सीजन इनहेल कर रहे हो, this process is known as inhalation. And जो चीज आप रिलीज कर रहे हो उसे हम लोग क्या बोलते हैं, exhalation. This is the one type of respiration. Next दूसरा टाइप होता है बच्चों एक्सटर्नल Respiration. एक्सटर्नल Respiration, ठीक है। टाइप्स लिख देते हैं पहले हम लोग, फिर हम लोग डिस्कस करेंगे। तीसरा टाइप होता है इंटरनल Respiration, चलेगा इतना लिखूं, चलेगा। और चौथा होता है सेलुलर, चौथा है सेलुलर Respiration, ठीक है। यहां तक समझ में आ गई बात है। तो चार प्रकार के Respiration हम लोग ने देखने वाले, जिसमें हम लोग ने ब्रीदिंग का मतलब समझ लिया, ठीक है। ब्रीदिंग क्या होता है भैया, ब्रीदिंग होता है सांस अंदर लेना, सांस बाहर छोड़ना। सांस अंदर हम लोग क्या, कौन सी सांस ले रहे हैं, that is oxygen rich air को हम लोग इनहेल कर रहे हैं और CO2 rich air को हम लोग एक्सहेल कर रहे हैं। तो दो स्टेप हो गया, एक इनहेलेशन और एक एक्सहेलेशन, सही है। तो अब ब्रीदिंग करने के बाद यहाँ पे जो छोटे छोटे बैग्स थे, यहाँ पे जो छोटे छोटे बैग्स थे जिसे हम लोग एल्वियोलाई कह रहे थे, उन बैग्स के अंदर बच्चों ऑक्सीजन आ गई। उसके अंदर क्या आ गई, ऑक्सीजन आ गई, समझ में आई बात, ठीक है। तो यहाँ पे एक एक्सचेंज ऑफ गैसेस देखने के लिए मिला, ऑक्सीजन अंदर आई और कार्बन डाइऑक्साइड बाहर हो गई। So this is one type of exchange of gases, that's why it is a respiration. समझ में आ रही बात, Respiration का मतलब क्या है, Exchange of gaseous. तो यहाँ पे एक गैसेस का एक्सचेंज हुआ, यहाँ पे एक गैसेस का एक्सचेंज हुआ, समझ में आई बात, ठीक है। That is it is a one type of respiration. Clear है। अब यहाँ पे क्या होगा, ध्यान से सुनो। अब मान लो यहां से एक ब्लड वेसल आई, ठीक है, यहां से क्या आई, एक ब्लड वेसल है। अब ये जो ब्लड वेसल है ये डीऑक्सीजनेटेड है, ठीक है। जो ब्लड वेसल आई है ये डीऑक्सीजनेटेड, इसका मतलब क्या है कि इसके अंदर ऑक्सीजन भरी हुई नहीं है, सही है। तो ये डीऑक्सीजनेटेड ब्लड है, इसको क्या चाहिए, ऑक्सीजन चाहिए। तो यहां से ऑक्सीजन, यहां से ऑक्सीजन क्या हो जाएगा, ट्रैवल कर जाएगा किसके अंदर, इस ब्लड के अंदर, ठीक है। तो जैसे ही इस ऑक्सीजन इस ब्लड के अंदर ट्रैवल हुआ, उसी टाइम पे इस ब्लड में पहले से क्या प्रेजेंट था, कार्बन डाइऑक्साइड प्रेजेंट था। क्या प्रेजेंट था यहाँ पे बच्चों, कार्बन डाइऑक्साइड। देखो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड में हमेशा कार्बन डाइऑक्साइड की क्वांटिटी ज्यादा होती है और ऑक्सीजन की क्वांटिटी कम होती है। It is a deoxygenated blood. और जो ऑक्सीजनेटेड ब्लड होता है उसमें कार्बन डाइऑक्साइड की क्वांटिटी कम होती है और ऑक्सीजन की क्वांटिटी ज्यादा होती है, सही है। तो ये जो ब्लड आया था it is a deoxygenated blood, जहां पे कार्बन डाइऑक्साइड ज्यादा था, ठीक है। तो जैसे ही जैसे ही ऑक्सीजन यहां पे आया, ये जो कार्बन डाइऑक्साइड था ये कहां चला गया, आपके इन एल्वियोलाइज के पास चला गया, सही है। कार्बन डाइऑक्साइड कहां चला गया, इसके अंदर चला गया। मतलब जब नेक्स्ट एक्सपिरेशन होगी, जब हम लोग नेक्स्ट टाइम सांस छोड़ेंगे तो ये कार्बन डाइऑक्साइड हमारी सांस में घुल के वापस बाहर आ जाएगा, समझ में आई बात, ठीक है। और आपका ऑक्सीजन कहां चला गया, इस ब्लड वेसल में चला गया। तो यहां पे भी एक्सचेंज ऑफ गैसेस हुई कि नहीं हुई, हुई ना। किसके किसके बीच में हुई, आपके एल्वियोलाई और आपके ब्लड वेसल्स के बीच में। किसके बीच में, आपके एल्वियोलाई और आपके ब्लड वेसल्स के बीच में। This exchange of gases is known as external respiration, ठीक है। तो यहां पे जो हुआ है this is the external respiration, clear है। This is the external respiration, clear है, समझ में आ गया एक्सटर्नल Respiration क्या होता है। अब इसको ऑक्सीजन मिल गई है भैया, तो ये घूम घुमा के ये जो सेल है, सॉरी ये जो वेसल है, ब्लड वेसल है, ये घूम घुमा के किसी एक सेल के पास चली जाती है, किसी एक सेल के पास चली जाती है जो कि बहुत ही दुख में है बच्चों, ठीक है। ये सेल बहुत ही दुख में है। क्यों दुख में है? क्योंकि इसके पास ऑक्सीजन नहीं है। ऑक्सीजन नहीं है तो भैया एनर्जी कैसे बनाएगा? तो इसको क्या चाहिए, ऑक्सीजन चाहिए। तो ये ब्लड वेसल बोलती है यार चिंता मत कर, मैं तेरे लिए क्या लाई हूँ, यहाँ से घूम घूम के घूम घूम के मैं तेरे लिए क्या लाई हूँ, बहुत ज्यादा अमाउंट ऑफ ऑक्सीजन लेकर आई हूँ, सही है। अब ये ब्लड वेसल क्या करेगी, ये ऑक्सीजन इससे मांगेगी, सही है। तो यहाँ का ऑक्सीजन कहाँ चला जाएगा, चला जाएगा, इस सेल के अंदर चला जाएगा, सही है। और याद करो इस सेल के अंदर पहले एक रिएक्शन हुई होती जिससे क्या बना था, CO2 बना था, सही है। सेलुलर Respiration मैंने आप लोगों को बताया था ना, तो वो CO2 जो इसके अंदर प्रेजेंट था वो कहां चला जाएगा, इस ब्लड के अंदर चला जाएगा, सही है, सही है। ये जो रिएक्शन है ये वाला कहां गया, ये वाला जो रिएक्शन है, ठीक है, ये वाला जो रिएक्शन है वो पहले से हुआ होगा, एक रिएक्शन उसके पहले हुई होगी। तो ये जो CO2 बचा हुआ था, ठीक है, अब ये कहां चला जाएगा, उस सेल के अंदर चला, उस ब्लड वेसल के अंदर चला जाएगा। तो ये ब्लड वापस से डीऑक्सीजनेटेड हो गया। पहले ये क्या था, ऑक्सीजनेटेड था, जब इसके पास ब्लड वेसल था, सॉरी जब इसके पास ऑक्सीजन था, लेकिन ऑक्सीजन इसका चला गया, इसका ऑक्सीजन कौन ले लिया, ये सेल ले लिया, सही है। और इसका जो CO2 कहां चला गया, इस ब्लड के अंदर चला गया, सही है। तो अब ये ब्लड क्या हो गया, it is a deoxygenated blood right now.
एंड अब ये सेल क्या हो गया, बहुत ही ज्यादा हैप्पी हो गया। समझ में आई बात, ठीक है। तो यहाँ पे भी एक एक्सचेंज ऑफ गैसेस देखने के लिए मिल रहा है, मतलब आपका किसके किसके बीच में, ब्लड वेसल और सेल्स के बीच में, सही है। इन दोनों के बीच में भी एक एक्सचेंज ऑफ गैसेस देखने के लिए मिल रहा है, जहां पे आपका ब्लड का ऑक्सीजन कहां जा रहा है, इस सेल के अंदर जा रहा है, और इस सेल का CO2 कहां जा रहा है, इस ब्लड के अंदर जा रहा है। तो this this exchange of gases known as internal respiration. ये क्या है बच्चों आपका इंटरनल Respiration. क्लियर है, समझ में आ गया इंटरनल Respiration क्या होता है। और उसके बाद लास्ट है हमारा सेलुलर Respiration, जो मैंने आप लोगों को ऑलरेडी बताया था। सेलुलर Respiration में क्या होगा, पहले से ग्लूकोज आया हुआ है, ठीक है, अभी क्या आ गया, ऑक्सीजन आ गया, तो ये रिएक्शन चल जाएगी और ये रिएक्शन में क्या बन जाएगा, CO2, H2O और एटीपी। तो आप देख रहे रहोगे कि इस रिएक्शन में क्या घुसा था, ऑक्सीजन घुसा था, पर निकला क्या वापस, CO2 निकला ना। मतलब इस रिएक्शन में भी क्या हुआ, एक्सचेंज ऑफ गैसेस हुई, समझ रहे हो। इस रिएक्शन में भी क्या हुआ, गैसेस एक्सचेंज हुई। This reaction या फिर this gases of exchange is known as cellular respiration. समझ में आई बात, ठीक है। तो चार प्रकार के Respiration थे और चारों प्रकार के Respiration मैंने आपको बता दिए, समझा दिए एकदम अच्छे तरीके से। क्लियर है, समझ में आई बात, ठीक है। I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा। तो चलो इसी के साथ हम लोग स्टार्ट करते हैं हमारा मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक, जो कि अक्सर बोर्ड में पूछा जाता है, that is human respiratory system. ठीक है, आखिरकार इंसान का रेस्पिरेटरी सिस्टम कैसा होता है, कैसा दिखता है, कौन कौन से ऑर्गन है उसके अंदर, सही है। तो वो सारी चीजें आज इस टाइम पे हम लोग स्टार्ट करने जा रहे हैं। अभी तक I hope आप लोगों को मैंने जितना पढ़ाया है Respiration के बारे में, जितना समझाया है, वो चीजें समझ में आई होगी, आपके दिमाग में बैठी होंगी, ठीक है। तो I hope आप लोग चीजों को लिख रहे होगे, लिख रहे होगे मेरे साथ, क्योंकि सिर्फ देखने से नहीं याद होगा। अगर आप चीजों को लिखोगे, समझोगे, तब आप लोग को चीजें ज्यादा टाइम तक याद रहेंगी, उसके रिवाइज करोगे तब चीजें याद रहेंगी। क्लियर है? क्लियर है, ठीक है। तो स्टार्ट करें। अब हमारा टॉपिक है, जो हमारा मेन टॉपिक है, that is human respiratory system. ठीक है, अब हम ह्यूमन रेस्पिरेटरी सिस्टम समझेंगे कि इंसानों के अंदर कौन कौन से ऑर्गन होते हैं। हम लोग को पता है, देखो सिस्टम आगे चल के जो ऑर्गन सिस्टम होता है वो आगे चल के बहुत सारे ऑर्गन से मिलकर बना होता है। बचपन से हम लोग पढ़ते आ रहे हैं ना कि सेल से आगे चल के टिश्यू बनता है, फिर टिश्यू से आगे चल के ऑर्गन बनता है, फिर ऑर्गन से आगे चल के ऑर्गन सिस्टम बनता है, सही है। तो बहुत सारे ऑर्गन जब एक साथ आते हैं तो ऑर्गन सिस्टम का फॉर्मेशन करते हैं। तो हम लोग इसी रेस्पिरेटरी सिस्टम में देखेंगे कि कौन कौन से ऑर्गन इन्वॉल्व है। क्लियर है? क्लियर है? तो इमेजिन करो कि एक बंदा है जो इस साइड फेस करके खड़ा हुआ है, ठीक है, जिसकी मैं ड्राइंग बनाने जा रहा हूं, ठीक है, वो इस साइड फेस करके खड़ा हुआ है और तुमने उसको बीच से काट दिया है, ठीक है। इमेजिन करो तुमने क्या कर दिया, उसको बीच से कट कर दिया है, तो तुम्हें उसके बॉडी में कौन कौन सी चीजें देखने के लिए मिलेंगी। इस साइड देख रहा है वो, सही है। तो उसकी मैं ड्राइंग बनाने जा रहा हूँ। वैसे मेरी ड्राइंग इतनी अच्छी नहीं है, बट कोई बात नहीं, समझ लेंगे हम लोग सारी चीजें। तो लेट्स इमेजिन ये उस बंदे की नाक है, ये उस बंदे का मुंह है, लेट्स इमेजिन, ठीक है। गला बहुत छोटा बन गया है।
ठीक है, इतना चलेगा। चलो डायग्राम भी बनाना है हम लोग, समझ रहे हो। अब देखो हमारा रेस्पिरेटरी सिस्टम स्टार्ट कहां से होता है। हमारा रेस्पिरेटरी सिस्टम बच्चों स्टार्ट होता है इस नाक की छेद से, ठीक है। जो नाक की छेद है जिसमें आप लोग उंगली करते रहते हो, उस नाक की छेद से हमारा रेस्पिरेटरी सिस्टम स्टार्ट होता है। तो यहाँ पे यहाँ पे एक छेद प्रेजेंट है जहां से हमारा रेस्पिरेटरी सिस्टम क्या हो रहा है, स्टार्ट हो रहा है। दिस छेद is known as nostril. इसे क्या बोलते हैं बच्चों हम लोग, इसे हम लोग बोलते हैं नॉस्ट्रल। क्लियर है। फिर ये नॉस्ट्रल आगे चल के एक बड़ा सा कैविटी बनाती है। नॉस्ट्रल आगे चल के बच्चों एक बड़ी सी क्या बनाती है, कैविटी का फॉर्मेशन करती है। This cavity is known as nasal chamber. ठीक है, जो कैविटी है इसे नेजल कैविटी या फिर नेजल चेंबर दोनों कह सकते हो। This is a nasal chamber. Clear है, समझ में आ गई बात। नेजल कैविटी या फिर नेजल चेंबर दोनों आप कह सकते हो, नेजल कैविटी भी कह सकते हो, नेजल चेंबर भी कह सकते हो। चाहिए तो बाजू में कैविटी करके लिख देना, सही है। यहां तक समझ में आ गया। इतना तो मैंने आप लोगों को ज्यादा कुछ अभी तक बताया नहीं है, थोड़ी थोड़ी चीजें बताई है। क्या बताया मैंने आप लोग का कि यहाँ आपका जो रेस्पिरेटरी सिस्टम है वो स्टार्ट कहां से होता है, आपके नाक के छेद से, जिसे हम लोग क्या बोलते हैं, नॉस्ट्रल, सही है। फिर आपके नॉस्ट्रल से आगे चल के एक बड़ी सी कैविटी बनती है जिसे हम लोग क्या कह रहे हैं, नेजल कैविटी या फिर नेजल चेंबर कह रहे हैं, सही है। उसके बाद हम लोग को पता है बच्चों, आपका जो माउथ है, आपका जो माउथ है उसके अंदर भी एक कैविटी है। This is the mouth, इस पर्सन का ये क्या है, माउथ है। तो इस माउथ के अंदर भी तो कैविटी है जिसके अंदर आप खाना चबाते हो, सही है, जिसके अंदर बहुत सारे दांत लगे हुए, सही है। तो यहाँ पे भी, यहाँ पे भी एक ऐसी कैविटी प्रेजेंट है बच्चों, क्या प्रेजेंट है यहाँ पे, एक ऐसी कैविटी प्रेजेंट है। और आपकी जो बक्कल कैविटी है, सॉरी सॉरी सॉरी, इसको बक्कल कैविटी बोलते हैं, लिख देते हैं यहाँ पे। ये जो कैविटी है, this cavity is known as, this cavity is known as buccal cavity. तो आपकी जो बक्कल कैविटी है और जो आपकी नेजल चेंबर है या नेजल कैविटी है वो एक दूसरे से क्या है, कनेक्टेड है पीछे से, ठीक है, वो एक दूसरे से क्या है, कनेक्टेड है। इसलिए आप लोग देखे रहोगे कि कभी आप लोग हंसते हुए, समझो हंसते हंसते पानी पीते रहोगे तो वो पानी आपके नाक से बाहर आ जाता होगा। ऐसा क्यों? क्योंकि दोनों के दोनों कैविटी क्या है, एक दूसरे से कनेक्टेड है। समझ में आई बात, ठीक है। तो ये दोनों की दोनों कैविटी क्या है, एक दूसरे से बच्चों कनेक्टेड है पीछे से, सही है। तो यहाँ से ये चेंबर ऐसे नीचे आता है और यहाँ से चेंबर ऐसे जाता है, समझ रहे हो, इमेजिन कर पा रहे हो, इमेजिन कर पा रहे हो क्या बोला मैंने? सबसे पहले आपका ये नेजल चेंबर, सॉरी ये आपका नेजल चेंबर, ये आपका नॉस्ट्रल, उसके बाद ये आपका माउथ था और ये आपका बक्कल कैविटी। बक्कल कैविटी और आपका नेजल चेंबर क्या है, पीछे से जुड़ा हुआ है, सही है। अच्छा, इस माउथ पे, ठीक है, अगर आप देखोगे इस माउथ के कैविटी पे, बक्कल कैविटी पे, यहाँ पे एक छोटा सा ऑर्गन रहता है जो ऐसे लटका हुआ रहता है। अभी आप शीशे में खुद को देखना।
रुको, कभी आप शीशे में खुद को देखना तो यहाँ पे एक ऑर्गन रहता है जिससे लटका हुआ रहता है, देखिए माउथ के एकदम अंदर, अभी खोल के देखना मुंह खोल के, तो यहाँ पे एक ऑर्गन लटका हुआ रहता है, ठीक है। इस ऑर्गन को बच्चों हम व्यूला कहते हैं, what we call uvula, ठीक है, ठीक है, जिसमें यू जो होता है वो साइलेंट होता है इसकी स्पेलिंग में, सही है। तो इसका फंक्शन क्या है, देखो इसका फंक्शन ये है कि कभी भी तुम खाना खाओगे, ठीक है, और हम लोग बोलते हैं ना जब खाना हम लोग घोंटते हैं तो उस टाइम पे ये जो व्यूला है ना ये जाके ऐसे पीछे चिपक जाता है, ये इस वाले कैविटी पे चिपक जाता है ताकि आपका जो खाना है वो इस नेजल चेंबर में ना चले जाए। अभी मैंने आप लोगों को बताया ना कि नेजल चेंबर और आपका जो बक्कल कैविटी है वो एक दूसरे से कनेक्टेड है, सही है। तो आपका फूड मॉलिक्यूल, ठीक है, आपका जो फूड मॉलिक्यूल है वो पीछे ना चला जाए, वापस नेजल चेंबर में ना चला जाए, इसीलिए यहाँ पे क्या लगा हुआ रहता है, एक ऑर्गन लगा रहता है जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, व्यूला, समझ रहे हो। जैसे आप खाना घोटोगे ऐसे करोगे तो आपका व्यूला जाके यहाँ पे स्टक हो जाएगा, समझ में आ रही बात, ठीक है। इसीलिए हमारे घर पे बोलते हैं कि कभी भी लेट के खाना नहीं खाना चाहिए, क्योंकि आपका खाना देखो इस वाले चेंबर में भी जा सकता है, समझ रहे हो, ठीक है। तो I hope आप लोगों को यहाँ तक चीज समझ में आ गई होगी। अब ये वाला जो रीजन है, ये वाला, इस व्यूला को थोड़ा ऊपर करते हैं, व्यूला समझ गए रहोगे ना, तो बना देना अपने बुक में, ठीक है। इस व्यूला को थोड़ा ऊपर करते हैं और बहुत सारी चीजें मुझे यहाँ पे बनानी है। ये वाला जो पीछे वाला रीजन दिख रहा है, ये जो पीछे वाला रीजन है, इस पूरे रीजन को, इस पूरे रीजन को बच्चों हम लोग फैरिंग्स कहते हैं, ठीक है। इस पूरे रीजन को हम लोग क्या कहते हैं, फैरिंग्स कहते हैं। अब आपका फैरिंग्स तीन पार्ट में डिवाइडेड है। सबसे पहला पार्ट सबसे ऊपर वाला, ध्यान से सुनेंगे, सबसे पहला पार्ट ये बच्चों सबसे ऊपर वाला जो नेजल चेंबर के पास प्रेजेंट है, दिख रहा है, नेजल चेंबर के पास में जो आपका फैरिंग्स प्रेजेंट, ये पूरा फैरिंग्स है, इतना पूरा फैरिंग्स है, ठीक है। तो नेजल चेंबर के जो पास में फैरिंग्स प्रेजेंट होता है ना बच्चों, उसे हम लोग कहते हैं नेजोफैरिंक्स। सिंपल नाम, सिंपल नाम, ठीक है। नेजोफैरिंक्स मतलब क्या, वो फैरिंग्स बच्चों जो आपके नेजल चेंबर के पास प्रेजेंट है, उस चेम, उस फैरिंग, उस फैरिंग्स के रीजन को हम लोग क्या बोलेंगे, नेजोफैरिंक्स। फिर उसके बाद यहाँ पे एक छोटा फैरिंग्स, यहाँ पे जो रीजन होगा ये कहाँ प्रेजेंट है बच्चों, आपके बक्कल कैविटी के पास, आपके ओरल रीजन के पास, सही है। हम लोग अपने माउथ को ओरल बोलते हैं ना, समझ में आ रही बात, ठीक है। आप किसी भी डॉक्टर के पास जाओगे तो वही बोलेगा, और बहुत सारे एड में भी आप लोगों ने देखा होगा, ओरल मतलब क्या, आपका माउथ वाला रीजन, सही है। तो यहाँ पे ये वाला जो फैरिंग्स है बच्चों, जो आपके माउथ से कनेक्टेड है, आपके बक्कल कैविटी से कनेक्टेड है, इसे हम लोग कहते हैं ओरोफैरिंक्स। इसे हम लोग क्या कहते हैं, ओरोफैरिंक्स। क्लियर है, ठीक है। और जो सबसे लास्ट वाला रीजन है, ये वाला रीजन जो आगे चल के बच्चों लैरिंग्स से कनेक्ट होगा, इसके आगे चल के एक ऑर्गन है बच्चों जिसको हम लोग लैरिंग्स बोलते हैं, सही है। तो फैरिंग्स का वो रीजन जो आगे चल के लैरिंग्स से कनेक्ट होता है बच्चों, उसे हम लोग कहते हैं लैरिंजियोफैरिंक्स, लैरिंजियो फेरिंग्स। समझ रहे हो, समझ रहे हो, ठीक है। तो लेरिंजियोफेरिंग्स कौन सा हिस्सा है? वो वाला हिस्सा है जहां पे आपका फेरिंग्स कनेक्ट हो रहा है लैरिंग्स, समझ रहे हो, ठीक है। उसे हम लोग क्या बोलेंगे? लेरिंजियोफेरिंग्स। और इन तीनों को मिला जुला कर हम लोग क्या कहते हैं बच्चों? फेरिंग्स। ये पूरे फेरिंग्स का पार्ट है, समझ रहे हो। तो फेरिंग्स में तीन पार्ट हो जाते हैं, ये पूरा आपका फेरिंग्स है। फेरिंग्स में तीन पार्ट हो जाते हैं। जो पार्ट आपके नेजल चैम्बर के पास प्रेजेंट है उसे हम लोग क्या कहेंगे? नेजोफेरिंग्स। जो आपके माउथ के पास प्रेजेंट है इट इज ओरोफेरिंग्स, और जो आपके लैरिंग्स के पास प्रेजेंट है वो आपका क्या है? That is लेरिंजियोफेरिंग्स। अब जैसे ही फेरिंग्स खत्म होगा क्या शुरू होगा? लैरिंग्स शुरू होगा, सही बात है। अच्छा, लैरिंग्स सॉरी फेरिंग्स जैसे ही खत्म होता है वैसे ही आपकी ये जो ट्यूब है ये दो पार्ट में डिवाइड हो जाती है। ये जो ट्यूब है ये आगे चल के दो पार्ट में डिवाइड हो जाती है। एक ट्यूब ऐसे आगे आ जाएगी और एक ट्यूब ऐसे पीछे चली जाएगी, समझ रहे हो। आपकी जो ट्यूब है ये दो पार्ट में डिवाइड हो जाती है बच्चों। एक ट्यूब आगे चली जाती है जो आपका जिसे हम लोग विंड पाइप बोलते हैं, जो आपका क्या लेके जाएगी, दैट इज विंड लेकर जाएगी, ऑक्सीजन लेकर जाएगी, CO2 लेकर जाएगी। और इसके पीछे दूसरी पाइप आ जाती है बच्चों। इस पाइप को हम लोग क्या बोलते हैं? दिस इज द ओसोफेगस, जिसका फंक्शन क्या है? जिसका फंक्शन है फूड मॉलिक्यूल को लेकर जाना। जब भी आप खाना खाते हो तो आपका जो फूड मॉलिक्यूल है वो इस ओसोफेगस से कहां चला जाएगा? स्टमक में चला जाएगा। तो वो डाइजेस्टिव सिस्टम का पार्ट है, वो अलग चीज है, सही है। अभी हम लोग क्या पढ़ रहे हैं? दैट इज रेस्पिरेटरी सिस्टम. तो अभी हम लोग इस पर फोकस करेंगे। जैसे ही आपका फेरिंग्स खत्म होता है यहाँ पे क्या शुरू हो जाता है बच्चों? लैरिंग्स, सही है। क्या शुरू हो जाएगा? लैरिंग्स। तो लैरिंग्स को हम लोग बच्चों वॉइस बॉक्स भी कहते हैं। जो लैरिंग्स है उसे हम लोग वॉइस बॉक्स भी कहते हैं, क्योंकि इसी के अंदर हमारी आवाजें निकलती है। एक्चुअल में होता है क्या पता है, आप लोग देखा होगा गिटार, गिटार देखा है? गिटार या सितार देखा होगा, तो उसके ऊपर स्ट्रिंग्स लगी होती है, स्ट्रिंग्स, ठीक है। तो वैसे ही कुछ स्ट्रिंग्स इस लैरिंग्स के ऊपर लगी रहती है। वैसे ही कुछ स्ट्रिंग्स कहां लगी रहती है? इस लैरिंग्स के ऊपर। अब जैसे इन स्ट्रिंग्स से हवा पास होती है, हवा मतलब क्या, आपका ऑक्सीजन, आपका CO2, जैसे ही इस रिंग से, जो छोटे छोटे स्ट्रिंग दिख रहे हैं ना, जैसे इससे हवा पास होती है उस टाइम पे क्या होता है, दैट इज इस स्ट्रिंग्स के अंदर वाइब्रेशन क्रिएट होता है। समझ में आ रही बात? जिस स्ट्रिंग से क्या होता है, वाइब्रेशन क्रिएट होता है। जब भी आप बोल रहे हो तो अपने गले पे टच करो, यहाँ पे आप लोगों को वाइब्रेशन फील होगा। ऐसा क्यों? बिकॉज ऑफ द स्ट्रिंग्स. समझ रहे हो? ये स्ट्रिंग्स क्या होती है, वाइब्रेट होती है, जिसकी वजह से वाइब्रेशन प्रोड्यूस होती है, और ये वाइब्रेशन आपके गले के द्वारा मॉडिफाई की जाती है, तब आप कोई भी चीज को बोल पाते हो। समझ रहे हो? ठीक है। और ये स्ट्रिंग्स तभी काम करती है बच्चों जब हवा नीचे से ऊपर जा रही हो। समझ रहे हो? जब हवा नीचे से ऊपर जा रही हो, मतलब जब आप सांस छोड़ रहे हैं तभी आप बोल सकते हैं। ट्राई करके देखना घर पे कि आप सांस लेते हुए कभी नहीं बोल सकते, आप सिर्फ सांस छोड़ते हुए बोल सकते हो। क्यों? क्योंकि उसी टाइम पे यहाँ पे स्ट्रिंग्स के अंदर वाइब्रेशन होगी। समझ रहे हो? ठीक है। तो कभी भी आप सांस लेते हुए नहीं बोल पाओगे, हमेशा सांस छोड़ते हुए ही बोल पाओगे। समझ रहे हो? ठीक है, क्योंकि उसी टाइम पे क्या होती है, यहाँ पे वाइब्रेशन होती है। सिंपल सी बात है, सिंपल सी बात है। अच्छा, यहाँ पे एक लिम्फ नोड प्रेजेंट होता है, इसी के ऊपर, इसी के ऊपर एक लिम्फ नोड प्रेजेंट होता है। इसको, इसको कौन से कलर से बनाया?
चलो इस लैरिंग्स के ऊपर यहाँ पे इसको व्हाइट कलर से बनाते, चलो लिम्फ एक्चुअल में व्हाइट कलर का होता है, तो इसी के ऊपर बच्चों एक लिम्फ नोड प्रेजेंट होता है, लिम्फ नोड प्रेजेंट होता है, जिसे हम लोग कहते हैं, जहां पे टिश्यू कलेक्टेड है जनरली, तो जिसे हम लोग कहते हैं बच्चों टॉन्सिल, जिसे हम लोग क्या कहते हैं, टॉन्सिल। टॉन्सिल्स क्या है? Tonsils are the lymph node present on the larynx. आपके लैरिंग्स पे एक लिम्फ नोड प्रेजेंट है जिसे हम लोग क्या बोलते हैं, टॉन्सिल्स। अब आप लोगों ने सुना होगा बहुत सारे लोग को टॉन्सिल्स की बीमारी हो जाती है। क्या होता है टॉन्सिल्स के अंदर? एक्चुअल में जो आपका लिम्फ है, जो आपका लिम्फ, लिम्फ पता है ना, एक बॉडी फ्लूइड है लिम्फ, ठीक है। तो एक्चुअल में जब लिम्फ एक जगह पे जमा हो जाएगा, समझ रहे हो, जब एक जगह पे क्या हो जाएगा, आपका लिम्फ जमा हो जाएगा, तो वो फैरिंक्स हल्का सा सूज जाता है, समझ रहे हो, जो फैरिंक्स वाला रीजन है क्या हो जाता है, सूज जाता है। इसी बीमारी को हम लोग टॉन्सिल्स बोलते हैं। एक्चुअल में बीमारी गलत है क्योंकि इस लिम्फ नोड को टॉन्सिल्स बोला जाता है, इस ऑर्गन को टॉन्सिल्स बोला जाता है, बीमारी को टॉन्सिल्स नहीं बोलना चाहिए, बट कोई बात नहीं, ठीक है। तो जब ये लिम्फ, लिम्फ, लिम्फ के अंदर आपका जो टॉन्सिल्स के अंदर जब आपका लिम्फ जमा हो जाता है, लिम्फ जमा हो जाता है, तो क्या हो जाता है, आपका टॉन्सिल्स वाला एरिया सूज जाएगा, जिसके वजह से उन पर्सन को, उस आदमियों को क्या हो जाता है, आदमी या फिर औरत किसी को भी टॉन्सिल हो सकता है। क्लियर है? कहां प्रेजेंट होता है वो? लैरिंग्स के ऊपर। लैरिंग्स तो मार्क ही नहीं किया यार, बताते भी नहीं तुम लोग। This is the larynx, clear है? ठीक है, यहाँ पे एन लगा दो, this is the larynx, clear है। अब इस लैरिंग्स के ऊपर एक छोटा सा छेद है भैया, इस लैरिंग्स के ऊपर यहाँ पे एक छोटा सा छेद है। ये छेद होना जरूरी है, हर ट्यूब के ऊपर एक छोटा सा छेद होता है ना, तभी तो उसके अंदर से क्या आएगी, that is food, food molecule नहीं भैया, फूड मॉलिक्यूल ओसोफेगस से जाएंगे, आपका जो एयर है वो पास होगा। इस छोटे से छेद को हम लोग कहते हैं बच्चों ग्लॉटिस। क्या कहते हैं? ग्लॉटिस, ठीक है। इस छोटे से छेद को हम लोग क्या कहते हैं? ग्लॉटिस। अब ग्लॉटिस के ऊपर एक कवर रखा हुआ है, ठीक है। ग्लॉटिस के ऊपर क्या रखा हुआ है? एक कवर रखा हुआ है, और ये कवर बहुत जरूरी है। अगर ये कवर ना होता तो मान लो आप खाना खा रहे थे, ठीक है, गलती से भी आप जब जब आप खाना खा रहे थे उस टाइम पे अगर ये कवर प्रेजेंट नहीं होता तो आपका फूड मॉलिक्यूल आपके इस लैरिंग्स के अंदर चले जाता, ट्रेकिया के अंदर चले जाता, लंग्स में चले जाता। सोच रहे हो, समझ में आ रही बात? ठीक है। तो अगर ये आपका फूड मॉलिक्यूल इस लंग्स में चला जाएगा तो बहुत दिक्कत हो जाएगा, सही है। तो इसको सिर्फ जाना कहां चाहिए भैया? ओसोफेगस में जाना चाहिए, जिसके वजह से इस ग्लॉटिस के ऊपर, इस ग्लॉटिस के ऊपर कौन से कलर से बनाया यार, सब कलर तो यूज कर लिया हम लोग, चलो रेड से बनाते हैं, ठीक है। इस ग्लॉटिस के ऊपर एक कवरिंग रखी रहती है जो कुछ इस तरीके से रहती है, इस तरीके से। मान लो ये कवरिंग है, ये कवरिंग है, और ऐसे कवर, ऐसे इसके ऊपर क्या रखा हुआ है, ऐसे एक ये रखा हुआ है, आपकी कवरिंग लगी हुई है, सही है। अब जैसे इस पे फूड मॉलिक्यूल आके गिरता है, ये कवरिंग ऐसे बंद हो जाती है। जैसे फूड मॉलिक्यूल इसके ऊपर गिरेगा ये कवरिंग ऐसे बंद हो जाएगी और आपका खाना सरक के कहां चला जाएगा, ओसोफेगस में चला जाएगा, समझ रहे हो। तो जिसके वजह से ये क्या करता है, प्रोटेक्ट करता है आपके इस लैरिंग्स को, ताकि इसके अंदर खाना ना चला जाए, समझ रहे हो, फूड मॉलिक्यूल इसके अंदर ना चला जाए, समझ रहे हो। तो ऐसे कवरिंग लगी होती है किसके ऊपर, ग्लॉटिस के ऊपर। ग्लॉटिस के ऊपर ये कवरिंग प्रेजेंट होती है। This covering is known as epiglottis. देखो ग्लॉटिस के ऊपर है तो ऊपर मतलब क्या, एपी ना, तो एपीग्लॉटिस कहां लिखें, यहां लिख दें, this is the epiglottis.
ग्लॉटिस। क्लियर है, यहां तक समझ में आ गया? I hope आप लोगों को यहां तक चीजें समझ में आ गई होंगी। कितना पढ़ा हम लोग ने, देखो रेस्पिरेटरी सिस्टम पढ़ रहे हैं हम लोग, कितना पढ़ा हम लोग ने। हमारा रेस्पिरेटरी सिस्टम शुरू होता है हमारे इस नाक के होल से, ठीक है। इस होल को हम लोग क्या बोल रहे हैं, नॉस्ट्रल, ठीक है। उसके बाद ये होल आगे चल के बहुत बड़ी सी कैविटी बना देता है, जिस कैविटी को हम लोग क्या बोल रहे हैं, नेजल कैविटी या फिर नेजल चेंबर, दो नाम है, कोई भी यूज कर सकते हो आप लोग, सही है। फिर मैंने आप लोग को बताया हमारा जो माउथ है, माउथ के अंदर भी कैविटी है जहां पे आपके दांत रखे हुए हैं। इस कैविटी को हम लोग ने क्या बोला, that is buccal cavity. फिर मैंने आप लोगों को बताया कि दोनों कैविटी आपस में क्या हो चुकी है, ज्वाइन हो चुकी है, और ये जो पीछे वाला रीजन है that is pharynx, सही है। अब फैरिंक्स के तीन पार्ट है, एक वो पार्ट जो आपका नोज के पास प्रेजेंट है that is नेजोफैरिंक्स। फिर आपका माउथ के पास जो पास पार्ट जो प्रेजेंट है आपके फैरिंक्स का that is the oropharynx, और एक पार्ट है जो आपका लैरिंक्स के पास प्रेजेंट है that is लेरिंजियोफैरिंक्स। क्लियर है, ठीक है। उसके बाद मैंने क्या बताया, लैरिंक्स में थोड़ा सा खिचपिच मच गया बट कोई बात नहीं। ये आपका larynx, larynx is also known as voice box, मैंने आपको बताया वॉइस बॉक्स कह सकते हो, या फिर आप टच करोगे ना तो ऐसे हमें बाहर निकला हुआ रीजन रहता है, ये आपका लैरिंक्स है, इसे को एडम एप्पल भी बोलते हैं यहाँ पे, ठीक है। तो it is a voice box. Voice box कैसे होता है, क्योंकि यहाँ पे स्ट्रिंग्स लगे होते हैं छोटे छोटे, स्ट्रिंग्स के ऊपर से जब हवा पास होती है तो ये स्ट्रिंग्स क्या करते हैं, वाइब्रेट करते हैं, जिसके वजह से यहाँ पे वाइब्रेशन क्रिएट होती है और आप कुछ बोल पाते हो, समझ रहे हो, आप कुछ बोल पाते हो। उसके बाद मैंने आपको बताया कि यहाँ पे ऐसे छोटे छोटे लिम्फ नोड प्रेजेंट है, these are the tonsils made up of lymph vessel, समझ रहे हो, ठीक है। Lymph vessel, lymph node present है, that is tonsils, सही है। फिर टॉन्सिल्स की बीमारी कैसे होती है वो भी मैंने आप लोग को बताया। फिर इसके ऊपर एक छोटा सा छेद प्रेजेंट है जिसके थ्रू आपका जो गैशियस मॉलिक्यूल है वो अंदर आएगा। इस छेद को मैंने क्या बोला, that is glottis. और इस ग्लॉटिस के ऊपर एक कवरिंग रखी हुई है जो कि फूड मॉलिक्यूल को प्रोहिबिट करता है इस छेद के अंदर जाने से, और फूड मॉलिक्यूल को किसके अंदर डाल देता है वो आपके ओसोफेगस के अंदर। इसकी ऊपर वाली कवरिंग को क्या बोलते हैं बच्चों, एपिग्लॉटिस, ठीक है। यहाँ पे मैंने लिखा ना, it is epiglottis. Clear है यहां तक? तो this is the larynx, larynx खत्म हो गया हमारा। फिर लैरिंक्स के नीचे, लैरिंक्स के नीचे 10 से 15 सेंटीमीटर लंबी एक छोटी सी पाइप लगी हुई है। लैरिंक्स के नीचे बच्चों, लैरिंक्स के नीचे यहां पे एक 10 से 15 सेंटीमीटर लंबी एक पाइप लगी हुई है, जिस पाइप को हम लोग कहते हैं ट्रैकिया। जिस पाइप को हम लोग क्या बोलते हैं, this pipe is the trachea, या फिर इसी को ही हम लोग विंड पाइप बोलते हैं। इसी को ही हम लोग क्या बोलते हैं, विंड पाइप। क्लियर है? अच्छा, इस ये जो विंड पाइप है ये बहुत ही पतली होती है बच्चों, ठीक है। जो विंड पाइप है ये बहुत ही ज्यादा पतली होती है। तो अगर इसके अंदर से एयर निकालो, मान लो एक बॉटल इमेजिन करो, बॉटल, ठीक है, उस बॉटल के अंदर से सारा एयर निकाल दो, सारा एयर, उसको एकदम वैक्यूम बना दो, वैक्यूम यूज करके सारा एयर निकाल दो, तो क्या हो जाएगा, जो बॉटल है वो पिचक जाएगी आसपास से, आजू बाजू का जो एटमॉस्फेरिक प्रेशर है वो क्या कर देगा, उस बॉटल को पिचका देगा। अब जब आपको वापस उसके अंदर एयर डालनी है, ठीक है, उस बॉटल के अंदर अगर आपको वापस एयर डालनी है तो आपको बहुत प्रेशर से गैस डालना पड़ेगा उसके अंदर। मानते हो कि नहीं, एग्री करते हो ना कि उस बॉटल के अंदर आपको बहुत ही प्रेशर से गैस डालना पड़ेगा, तभी वो बॉटल क्या होगी, फूल जाएगी, सही है। सिमिलर सा होता है इसके साथ भी।
अगर हम लोग इसको ऐसे ही छोड़ दें, ठीक है, तो जब इसके अंदर से एयर बाहर निकलेगी ना तो ये चिपक जाएगा, क्योंकि ये बहुत ही पतला होता है ट्रैकिया, ठीक है, ट्रैकिया बहुत ही ज्यादा पतला होता है, ठीक है, और ये बहुत ही ऐसे चिपक जाएगा, सही है। अब जब वापस इसके अंदर एयर हमको डालना पड़ेगा ना तो बहुत प्रेशर लगाना पड़ेगा, ये प्रेशर हमको ना लगाना पड़े इसीलिए इसके साइड साइड में बच्चों एक कार्टिलेज लगी होती है सी शेप की, समझ रहे हो, सी शेप की ऐसे कार्टिलेज लगी होती है इसके आजू बाजू, तो समझ रहे हो। मान लो ये बॉटल है, ठीक है, तो इस बॉटल के अराउंड अराउंड ऐसे मैंने इसको ऐसे पकड़ लिया, ऐसे पकड़ लिया, तो अब क्या होगा, ये पिचकेगा ही नहीं, समझ रहे हो, कुछ भी हो जाए इसके अंदर से एयर निकल जाए, कुछ भी हो जाए ये निकलेगा नहीं, because मैंने क्या कर लिया यहाँ पे एक होल्डिंग लगा दिया है, समझ रहे हो। तो ऐसा ही यहाँ पे एक सी शेप की, सी शेप की, पूरा राउंड नहीं है ये, सी शेप का है, सी शेप की कार्टिलेज लगी हुई है, सी शेप्ड कार्टिलेज। नाम नहीं जानना है आप लोगों को क्योंकि नाम दिया नहीं है, इसलिए मैं बताऊंगा भी नहीं आप लोगों को नाम, क्योंकि जानना ही नहीं है, क्या करोगे जान के, ठीक है। तो ये आप लोग इतना समझ में आ गया। This is the trachea, जिस ट्रैकिया को हम लोग विंड पाइप भी कह सकते हैं, 10 से 12 सेंटीमीटर की हो सकती है, लॉन्ग हो सकती है, ठीक है। और इसके ऊपर क्या लगा हुआ रहता है कि सी शेप कार्टिलेज लगा हुआ रहता है। तो आई होप आप लोगों को इतना डायग्राम समझा है, सही है। अब यहाँ पे जगह नहीं है तो अगला डायग्राम मैं नेक्स्ट वाले स्लाइड पे बनाता हूँ, आ जाओ आ जाओ। तो हम लोग ने क्या देखा कि यहाँ पे हमारा लैरिंग्स था। अभी मैं आधा ही डायग्राम बना रहा हूँ, पूरा नहीं बना रहा हूँ, ठीक है, क्योंकि आधा वाला मैंने वहां बना दिया था। इसका एक बार स्क्रीनशॉट ले लो, एक बार फटाक से ले लो, ले लिए, चलो आ जाओ। ये था आपका लैरिंग्स। लैरिंग्स से नीचे यहाँ पे एक बड़ी सी पाइप आई है, जिसे मैंने क्या नाम दिया, दिस इज द ट्रैकिया, या फिर इसी को हम लोग विंड पाइप कहते हैं। इसी को हम लोग क्या कहते हैं, विंड पाइप। और इस विंड पाइप के ऊपर बच्चों ऐसे सी शेप के क्या लगे हुए हैं, कार्टिलेज लगे हुए हैं। सी शेप के क्या लगे हुए हैं, कार्टिलेज लगे हुए हैं, जो इसको वापस फ्लैटेंड होने से बचाते हैं, सही है। अब आपका जो ट्रैकिया है बच्चों, ये आगे चल के दो पार्ट में डिवाइड हो जाता है। ये ट्रैकिया आपके दो पार्ट में डिवाइड हो जाता है, जिसे हम लोग ब्रोंकाई कहते हैं, ठीक है। इन दो पार्ट को हम लोग क्या बोलते हैं, ब्रोंकाई। तो जो सबसे पहला डिवीजन है, this division is known as primary bronchi. This division is known as primary, spelling गलत हो गया, प्राइमरी ब्रोंकाई, समझ रहे हो, ठीक है, प्राइमरी ब्रोंकाई हो गया। अच्छा, यहीं से लंग्स भी शुरू हो जाता है, यहीं से आपका एक बैग लाइक ऑर्गन है दैट इज लंग्स, वो भी यहीं से शुरू हो जाता है। बना दूं, दिस इज द लंग्स, ठीक है, यहीं से आपका लंग्स शुरू हो गया। फिर उसके बाद this is the primary bronchi, और प्राइमरी ब्रोंकाई पे भी सी शेप कार्टिलेज लगा हुआ है, मतलब यहां पे भी सी शेप कार्टिलेज लगा है और यहां पे भी सी शेप कार्टिलेज लगा है, सही है, सही है। फिर आपका जो प्राइमरी ब्रोंकाई है बच्चों, वो फिर से दो पार्ट में टूटेगा। प्राइमरी ब्रोंकाई वापस से क्या होगा, दो पार्ट में टूटेगा। यहां पे बना दे, वापस से ये दो पार्ट में टूटेगा बच्चों, और ये दोनों पार्ट को हम लोग कहेंगे सेकेंडरी ब्रोंकाई। नाम याद रखना आसान है, सेकेंडरी ब्रोंकाई। क्लियर है? क्लियर है? और इस सेकेंडरी ब्रोंकाई पे भी क्या लगा हुआ है आपका, सी शेप कार्टिलेज लगा हुआ है, ठीक है। तो यहां पे भी क्या लगा है, this is the sheet C shape cartilage. Clear है? क्लियर है, समझ में आ गया, ठीक है। लास्ट क्या होगा आपका, ये जो सेकेंडरी ब्रोंकाई है ये वापस दो पार्ट में कन्वर्ट होगा। देखो दोनों साइड में, यहां पे भी दो पार्ट में कन्वर्ट होगा और यहां पे भी क्या होगा, दो पार्ट में आपका ये सेकेंडरी ब्रोंकाई टूटेगा, ठीक है। This is known as tertiary bronchi, tertiary bronchi. तो अब क्या आपको लग रहा है कि ये हमेशा चलते जाएगा आगे तक? नहीं बच्चों, बस ये लास्ट था, ये ब्रोंकाई की लास्ट स्टेप है। और इसके ऊपर भी क्या लगा हुआ है, सी शेप कार्टिलेज, भूलना नहीं है बच्चों। टर्शरी ब्रोंकाई तक क्या लगा हुआ रहता है, सी शेप कार्टिलेज लगा हुआ रहता है। इसके बाद से, इसके बाद से बहुत ही छोटे छोटे, बहुत ही छोटे छोटे ट्यूब्स में आगे चल के ये डिवाइड हो जाएगा। बहुत ही छोटे छोटे ट्यूब्स में आगे चल के क्या हो जाएगा, ये डिवाइड हो जाएगा, समझ रहे हो, जिसे हम लोग ब्रोंकियोल्स कहेंगे, जिन्हें हम लोग क्या कहेंगे, ब्रोंकियोल्स कहेंगे। सिमिलरली यहाँ पे भी ऐसे बहुत ही छोटे छोटे ट्यूब्स में ये आगे चले क्या होगा, डिवाइड होगा, जिसे हम लोग ब्रोंकियोल्स कहेंगे। समझ रहे हो, समझ रहे हो, कुछ ऐसे बहुत ही छोटे छोटे ट्यूब्स में। और इन ब्रोंकियोल्स के ऊपर कभी भी सी शेप कार्टिलेज नहीं लगा हुआ रहता, ठीक है, इनके ऊपर कभी भी सी शेप कार्टिलेज नहीं लगा हुआ रहता। जो सबसे पहला ब्रोंकियोल था, ठीक है, मतलब जो टर्शरी ब्रोंकाई से जो सबसे पहला ब्रोंकियोल निकला उसे हम लोग कहते हैं बच्चों initial bronchiole, initial bronchiole, spelling गलत हो गई, ब्रोंकियोल, ठीक है। देखो ब्रोंकियोल तो सब थाउजेंड्स ऑफ बनेंगे, तो सबका तो नाम नहीं रख सकते हम लोग, ठीक है। तो जो सबसे पहले बना वो इनिशियल ब्रोंकियोल, और जो सबसे लास्ट में बनेगा वो क्या होगा आपका, टर्मिनल ब्रोंकियोल। समझ में आ रही है बात, ब्रोंकियोल्स, समझ में आ रही है बात, ठीक है। तो जो सबसे पहले बनेगा वो इनिशियल ब्रोंकियोल, और जो सबसे लास्ट में बनेगा वो क्या है आपका, टर्मिनल ब्रोंकियोल। जैसे ब्रोंकियोल्स तो बहुत सारे हैं, थाउजेंड्स ऑफ डिविजन्स होते हैं, थाउजेंड्स ऑफ ब्रांचेस बनते हैं यहाँ पे, तो मैं उतने सारे तो दिखा नहीं सकता, सही है। तो जो सबसे पहला बना it is the initial bronchiole, और जो सबसे लास्ट में बनेगा बच्चों वो क्या है आपका, टर्मिनल ब्रोंकियोल। समझ में आई बात, ठीक है। और आपके टर्मिनल ब्रोंकियोल्स पे यहाँ पे ऐसे छोटे छोटे बैग लाइक ऑर्गन लगे होंगे, ऐसे छोटे छोटे बैग लाइक ऑर्गन क्या होंगे यहाँ पे लगे होंगे, समझ रहे हो। इसके अंदर आपकी ऑक्सीजन क्या होगी, कलेक्ट होगी। समझ में आ रही है बात यहाँ पे तो सबका नहीं बना रहा, बना लेना आप लोग, सही है। इन छोटे छोटे ऑर्गन्स को आप सिंगुलर में एल्वियोलस कहोगे और प्लूरल में एल्वियोलाई कहोगे, ठीक है। तो मैं एल्वियोलाई लिख देता हूं, एल एल्वियोलाई प्लूरल में, ठीक है, और यहाँ पे ऐसे एस करके सिंगुलर लिख देता हूं, एल्वियोलस, ठीक है। तो अगर आप एक की बात करोगे तो एल्वियोलस, अगर आप सब की बात करो तो क्या है, एल्वियोलाई। एल्वियोलाई क्या है, एक बैग लाइक स्ट्रक्चर है जिसके एक मतलब समझ लो एक पोटली लाइक स्ट्रक्चर है जिसके अंदर ऑक्सीजन आके स्टोर होता है, इतना ही है इसका फंक्शन, ठीक है। समझ में आई बात? ये लंग्स हैं, लंग्स के अंदर ये सारी चीजें होती हैं। आई होप आप लोग को समझ में आओगा, इसका भी एक बार स्क्रीनशॉट ले लेना। क्लियर है? क्लियर है, ठीक है। तो ये हमेशा ध्यान में रखना कि जो सी शेप कार्टिलेज है ये सिर्फ ब्रोंकाई के पास होते हैं, ब्रोंकियोल्स के पास नहीं होते। तो primary bronchi, secondary bronchi, tertiary bronchi, वहां तक आपको सी शेप कार्टिलेज देखने के लिए मिलेंगे, बट उसके बाद नहीं मिलेंगे। क्लियर है? सो आई होप आप लोग को Human Respiratory System का फोटो समझ में आ गया होगा, डायग्राम समझ में आ गया होगा विथ कंप्लीट एक्सप्लेनेशन, ठीक है। तो जितना भी एक्सप्लेनेशन आपके बुक में दिया हुआ है वो सारा एक्सप्लेनेशन मैंने आपको डायग्राम के थ्रू बता दिया। क्लियर है? समझ में आई बात? ठीक है। तो इससे हमारा डायग्राम भी हो गया और एक्सप्लेनेशन भी हो गया, सही बात है, ठीक है। तो इसका एक बार स्क्रीनशॉट ले लिया था इसका, इसका भी ले लो, इसका भी एक बार स्क्रीनशॉट ले लो। ये आपका लैरिंग्स है, दिस इज द लैरिंग्स, ठीक है। और इसके ऊपर यहाँ पे एक छेद था ग्लॉटिस, और इसके ऊपर एक कवरिंग थी एपिग्लॉटिस की, सही है। सो आई होप आप लोग को ये सारी चीजें समझ में आ गई होंगी। इसके बाद का जो टॉपिक है, देखो इसके बाद हम लोग क्या करने वाले हैं, जो Respiration के टाइप्स है, दैट इज आपका ब्रीदिंग, आपका एक्सटर्नल Respiration, इंटरनल Respiration, सही है, और आपका सेलुलर Respiration, उन सबको डिटेल में डिस्कस करेंगे। सेलुलर को तो नहीं करेंगे, वो तो आप लोग ने इलेवेंथ में ऑलरेडी पढ़ लिया था मेरे साथ। तो हम लोग क्या करेंगे, तीन टाइप ऑफ Respiration को बहुत ही डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं, बट अगले लेक्चर से, सही है, क्योंकि ये लेक्चर ऑलरेडी बहुत बड़ा हो गया, जैसे मैं देख रहा हूँ 56 57 मिनट का हो गया। सो आई होप आप लोग को ये लेक्चर पसंद आया होगा। कोई भी डाउट हो तो आप लोग आ सकते हैं मेरे इंस्टाग्राम पे, ये मैंने अपने इंस्टाग्राम का आईडी दिया हुआ है, ठीक है। तो आपको कोई भी डाउट हो आप यहाँ पे आके मुझे मैसेज कर सकते हैं, सही है। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक किए बिना कोई नहीं जाएगा, वीडियो को लाइक जरूर से कर देना, चैनल पर नए आए हो तो सब्सक्राइब जरूर से कर दो, ठीक है, और बेल आइकन को भी ऑल पे सेट कर देना ताकि जब मैं अगली वीडियो अपलोड करूं तो आपके फोन पे नोटिफिकेशन फटाक से मिल जाए। क्लियर है? तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए कीप स्टडिंग।